हेलो दोस्तों, नमस्कार। My self Ranveer Jakhar, team chemistry CLC Sikar. बेटा जी, अपने आप को निखारने का, अपने आप को तराशने का एक बेहतरीन अवसर जो CLC हर बार आपको प्रोवाइड करवा रही है और एक बेहतरीन आपके पास अवसर है DCM देकर। बचे हुए छप्पन सत्तावन दिनों में अपने आप को निखारिए, अपने आप को परखिए और बेहतरीन मेडिकल कॉलेज, बेहतरीन रैंक हासिल करिए। पागलपंथी की हद तक जाइए, मेडिकल कॉलेज आपको हर हाल में पाना है। हर एक कपड़े का टुकड़ा माँ का आंचल हो नहीं सकता, जिसे दुनिया को पाना है वो पागल हो नहीं सकता। तो दोस्तों, दुनिया को पाना है, दुनिया को जीतना है तो टॉप रैंक हासिल करके जीतना है। कि CLC का सपना हर गांव कस्बे ढानी से डॉक्टर बने, इंजीनियर बने अपना। तो इसी थ्योरी पे काम कर रही है CLC और इसी में अपने पेपर स्टार्ट कर रहे हैं। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन नंबर फाइव देखिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर, पेपर नंबर अपना फाइव है, सवाल नंबर फर्स्ट देखिएगा। अपने टॉपिक है केमिस्ट्री का, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का हाइड्रोकार्बन। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों हाइड्रोकार्बन, क्योंकि हाइड्रोकार्बन का लिंक इलेवेंथ से तो है ही है और इसके साथ साथ ट्वेल्थ से ही बेहतरीन लिंक है इसका। देखिएगा दोस्तों क्या सवाल है, which of the following statement is correct. Incorrect पूछा गया है दोस्तों, इनकरेक्ट पढ़ लीजिए कि कौन सा असत्य घटना पर आधारित है। Methane can be made by Wurtz reaction, can not यानी कि नहीं बना सकते दोस्तों, सत्य घटना पर आधारित है बिल्कुल कि सोडियम और ड्राई ईथर का आना वुर्ट्ज रिएक्शन की याद दिलाना। सोडियम और ड्राई ईथर आएगा और आर और आर रेडिकल एक दूसरे के हो जाएंगे तो मिनिमम आप कितने कार्बन की एल्केन बना सकते हो दोस्तों, मिनिमम टू कार्बन की, यानी कि इथेन का फॉर्मेशन कर सकते हो, बट मीथेन इससे नहीं बनाई जा सकती। इसका मतलब फर्स्ट क्या है दोस्तों, इनकरेक्ट यानी कि राइट है। सेकंड की अगर अपन बात करें तो methane can not be produce by Kolbe electrolysis, ये भी एकदम सत्य घटना पर आधारित है दोस्तों। क्यों? क्योंकि कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस से भी आप किसका फॉर्मेशन नहीं कर सकते, मीथेन का फॉर्मेशन नहीं कर सकते। यानी कि Kolbe electrolysis sodium salt of carboxylic acid आप यूज कर सकते हो, इलेक्ट्रोलाइसिस लगा दो दोस्तों, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, आर और आर कपलिंग करेंगे दोस्तों। इसमें इसमें भी सबसे छोटी एल्केन जो बना सकते हो वो इथेन बना सकते हो, मीथेन नहीं बना सकते। थर्ड पढ़िएगा दोस्तों क्या कह रहा है, प्लेटिनम एंड प्लेडियम कैटालाइज जो है वो hydrogenation reaction at room temperature, यानी कि ये एल्कीन और एल्काइन को किसको रिड्यूस कर देते हैं दोस्तों, रूम टेम्परेचर पे ही रिड्यूस कर देते हैं। बट अगर आप निकल लोगे तो निकल को हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर से ही हाइड्रोजनेशन हो सकता है दोस्तों। तो यही भी बात क्या है, सत्य घटना पर आधारित है। लास्ट वाली क्या कह रहा है दोस्तों, methane can not be prepared by decarboxylation reaction.
डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन की बात करें तो दोस्तों ये आपका इनकरेक्ट हो गया, यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड में सोडा लाइम के साथ में अगर आप इसकी रिएक्शन करवा दोगे NaOH plus CaO के साथ में हीट कर दोगे दोस्तों तो क्या मिल जाएगी, R और H का फॉर्मेशन होगा, यानी कि CH4 का फॉर्मेशन कर सकते हैं आप। अगर यहाँ पे CH3 ले लो, यानी कि एसिटिक एसिड का अगर डीकार्बोक्सिलेशन करवाओगे सोडा लाइम की प्रेजेंस में तो किसका फॉर्मेशन होगा दोस्तों, CH4। तो इसका मतलब इससे CH4 का फॉर्मेशन कर सकते हो। तो इनकरेक्ट पूछा था दोस्तों, यही आपका क्या है, इनकरेक्ट। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, आपको क्या दे रखा है, सवाल नंबर सेकंड। सेकंड क्या पूछा गया है, बिल्कुल आसान सा सवाल है, आसान पेपर है दोस्तों, बिल्कुल एनसीईआरटी से हूबहू लाइन से लाइन उठाई हुई है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, in Wurtz reaction the reagent use. अब आपको पता है सोडियम और ड्राई ईथर का आना, वुर्ट्स रिएक्शन की याद दिलाना, बिल्कुल आसान सा सवाल, बिल्कुल आसान सा आंसर, ठीक है। तो कौन सा आंसर मिल जाएगा अपने को, थर्ड। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को कौन सा दे रखा है, थर्ड नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों क्या कह रहा है, एनसीईआरटी का बिल्कुल प्यारा सा सवाल। ये आपको कितने कार्बन दे रखे हैं दोस्तों, one four five six, six carbon दे रखे हैं, यानी कि हेक्सेन दे रखी हैं, नॉर्मल हेक्सेन दे रखी हैं, और एनहाइड्राइड AlCl3 HCl दे रखा है। ये किसका काम करता है दोस्तों, आइसोमेरिजेशन का काम करता है, समावीकरण का काम करता है, आइसोमेरिजेशन यानी कि ब्रांच निकालने का काम करता है। और पहले से अगर कोई ब्रांचेड हो तो उसको और ज्यादा ब्रांचेड कर देता है, तो इसका मतलब ब्रांच निकालने का काम करेगा, कोई रेडिकल नहीं बनाएगा। तो यहाँ पे ब्रांच की बात करें तो देखो one two three four five six, यही आपका आंसर आ जाएगा। Cl नहीं ऐड करेगा दोस्तों, Cl नहीं लगाएगा। Cl तो आपको पता है हेलोजिनेशन करवाते हो, हेलोजिनेशन हेलोजनीकरण करवाते हो तो वहां पे क्या लेते हैं, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है आपकी, है ना, यानी कि लाइट या फिर फोटो इलेक्ट्रिक रिएक्शन होती है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा इसका अपना, फर्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों कौन सा सवाल दे रखा है, सवाल नंबर फोर क्या दे रखा है दोस्तों, बिल्कुल बहुत ही प्यारा सा सवाल है ये आपका। कितने कार्बन दे रखे हैं दोस्तों, सात कार्बन दे रखे हैं, सात निभाना साथी है, यानी कि सेवन कार्बन, यानी कि एन हेप्टेन दे रखी है, और एन हेप्टेन और क्या दे रखा है, Cr2O3 दे रखा है, V2O5 दे रखा है, मोलिब्डेनम ऑक्साइड दे रखा है। हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर, यानी कि हाई टेम्परेचर और 10 टू 20 एटमॉस्फेयर प्रेशर दे रखा है, तो इस पे क्या हो जाएगा दोस्तों, टोलुइन का फॉर्मेशन हो जाएगा, एरोमेटिजेशन हो जाएगा। तो एरोमेटिजेशन हो जाएगा तो किसका निर्माण हो जाएगा, टोलुइन बन जाएगी दोस्तों, यानी कि सेवन कार्बन दे रखे हैं तो आपको क्या मिल जाएगी, टोलुइन बन जाएगी। और अगर सिक्स कार्बन दे रखे होते तो बेंजीन बन जाती, और अगर इससे कम कार्बन दे रखे होते तो आपको पता है वो क्रिकिंग में आ जाती, ठीक है, डिकम्पोज हो जाती फिर वो एल्केन। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, टोलुइन।
नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, सवाल नंबर फाइव। देखो K M N O four दे रखा है, ऑक्सीडाइज्ड करेगा दोस्तों। ऑक्सीडाइज्ड अब आपको पता है एल्केन को जनरली अगर अपन K M N O four K two C R two O से ऑक्सीडाइजेशन करवाने का प्रयास करेंगे तो मना कर देगा, ठीक है। तो किसका ऑक्सीडेशन करेगा, एल्कीन, एल्काइन और अल्कोहल, इनको ऑक्सीडाइज्ड करता है, जो इसकी जनरल बातें होती हैं। अब अगर आपको एल्केन को ऑक्सीडाइज्ड करना है तो अगर थ्री डिग्री एच है, थ्री डिग्री कार्बन के पास अगर एच है तो K M N O four K two C R two O seven इसको ऑक्सीडाइज्ड करके किसमें चेंज कर देगा, अल्कोहल में चेंज कर देगा। ओनली थ्री डिग्री को करेगा, क्यों? क्योंकि कार्बन और हाइड्रोजन की बोन एनर्जी यहां पे क्या है दोस्तों, मिनिमम है, ये जल्दी ब्रेक हो जाएगा, क्यों? क्योंकि थ्री डिग्री स्टेबल रह सकता है। तो यहां पे किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ऑक्सीडेशन हो जाएगा। तो यहां पे अपने को क्या दे रखा है, ये दे रखा है C S three C H और C S three C S three, यानी कि ब्यूटाइल ग्रुप दे रखा है। कौन सा भला, आइसोब्यूटेन। आइसोब्यूटेन का ऑक्सीडेशन करवाओगे तो कौन सा हो जाएगा, टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि थ्री डिग्री पे OH आ जाएगा। अगर दो डिग्री होता तो वो मना कर देता, नो रिएक्शन। इसका आईयूपीएसी नेम पूछा गया है दोस्तों, वन टू थ्री, क्या नेम हो जाएगा इसका नेम आप मजे से लिख सकते हो, क्योंकि आईयूपीएसी के बहुत ज्यादा सवाल आपको पिछले पेपर में देखने को मिले थे, यानी कि इक्कीस में आपको याद आ रहा होगा, डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको चार से पांच सवाल आईयूपीएसी के बेस पर थे, तो इसको आईयूपीएसी को अपने ध्यान रखना है, नो अपने को पता होना चाहिए। तो क्या लिखेंगे दोस्तों, two methyl propane two ol, two methyl propane two ol, कौन सा आंसर हो गया दोस्तों, सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल अपने पास, बेहद ही प्यारा सा सवाल है। देखिए ये सवाल अपने को दे रखा है कि इस रिएक्शन को आप किस नाम से जानोगे, बताइए कौन सी रिएक्शन है ये। अब आपको एल्केन दे रखी है सी सिक्स एच फोर्टीन और हाई टेम्परेचर पे रिएक्शन करवा रहा है, इसका मतलब क्या कर रहा है, वो क्रेक कर रहा है, इसको ब्रेक कर रहा है। देखो सी सिक्स एच ट्वेल्व में चेंज कर दिया, सी फोर एच एट में चेंज कर दिया, आपको इथेन बना दिया, एच टू रिमूव कर दी। इसका मतलब क्या किया है उसने, एल्केन को ब्रेक कर दिया है, क्रेक कर दिया है, पायरोलाइसिस कर दिया है, पायरोलाइसिस ऑफ एल्केन। तो इसे आप क्या बोलते हो, पायरोलाइसिस बोला जाता है दोस्तों, जिसको बात करें तो भंजन, ठीक है, कि भूखे पेट भजन ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रही है दोस्तों, भंजन हो रही है, यानी कि पायरोलाइसिस। एरोमेटिजेशन में क्या बनती है, एरोमेटिक का फॉर्मेशन होता है, यानी कि बेंजीन, बेंजीन से रिलेटेड कंपाउंड बनते हैं। आइसोमेरिजेशन में A L C L three का आपको पता है, पिछले सवाल में अपने देखा था कि उसमें आइसोमर्स बन जाते हैं, उसके ब्रांच निकल जाती हैं। कंब्यूशन की अगर अपन बात करें तो दोस्तों सी ओ टू और वाटर बनता है अगर अपन कंप्लीट कंब्यूशन करवाएंगे तो, ठीक है। तो कौन सा बन जाएगा, भंजन, कर लो भजन। इसके बाद में अगर अपन बात करें तो सवाल नंबर अपने पास कौन सा दे रखा है दोस्तों, सेवन नंबर सवाल देखिएगा।
बिल्कुल आसान सा सवाल, बिल्कुल एनसीईआरटी का लाइन टू लाइन सवाल, which of the following reaction is false. ठीक है, इनकरेक्ट पूछी गई है दोस्तों, वो ही गलत पूछी गई है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, इथेन दे रखा है। इथेन का ऑक्सीडेशन आपने करवाया किसकी प्रेजेंस में दोस्तों, मैग्नीज एसीटेट की प्रेजेंस में करवा रहे हो, तो किसमें चेंज हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड यानी कि एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हो गया। ये बात एकदम सही है, रिएक्शन सही है। इसकी अगर अपन बात करें तो CH4 दे रखा है, H2O के साथ में रिएक्शन करवा दो, निकल यानी कि 1273 केल्विन पर अगर आप इसको हीट कर दोगे तो CO और H2 बनती हैं दोस्तों, CO और H2 बनती हैं, CO प्लस H2, ठीक है। और इसकी अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, ये भी बात सही है दोस्तों। यहां पे बात करें तो CH4 और O2 के साथ में रिएक्शन करवाएंगे तो फॉर्मिक एसिड, ना ना ना, फॉर्मिक एसिड नहीं बनता दोस्तों, इसमें क्या बनता है, मेथेनॉल का फॉर्मेशन होता है दोस्तों। तो इसका मतलब ये आपकी इनकरेक्ट होगी। ये देखो इनकम्प्लीट कंब्यूशन करवा रहा है, CH4 और O2 दे रखी है, कार्बन और ये बन गया। अगर कंप्लीट कंब्यूशन करवाता तो क्या बन जाता, CO2 और वाटर बन जाता। तो इसका मतलब ये भी सही है दोस्तों, ये इनकम्प्लीट कंब्यूशन है, ठीक है। और इनकरेक्ट पूछी गई थी, इनकरेक्ट अपनी कौन सी हो जाएगी दोस्तों, ये हो जाएगी। एनसीईआरटी का बहुत ही प्यारा सा सवाल है, ठीक है, उसी पेज का है, चारों के चारों एक ही पेज की रिएक्शन है ये, ठीक है। तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, मेथेनॉल बनेगा, फॉर्मिक एसिड नहीं बनेगा, ठीक है। तो कौन सा आंसर मिल गया, थर्ड। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो सवाल नंबर अपने को कौन सा दे रखा है दोस्तों, 8 नंबर सवाल। देखिए बिल्कुल प्यारा सा सवाल क्या दे रखा है, sodium salt, sodium salt of which acid will be needed for the preparation of propane by decarboxylation, यानी कि प्रोपेन के प्रिपरेशन के लिए कौन से एसिड की सहायता लोगे आप, ठीक है। तो एक तो आपको ब्यूटेनोइक एसिड दे दिया, यानी कि डीकार्बोक्सिलेशन में क्या होता है दोस्तों, सोडा लाइम, सोडा लाई रे, तो सोडा लाई क्या होता है दोस्तों, NaOH प्लस CaO, ठीक है। तो ब्यूटेनोइक एसिड दे दिया आपको, CH2, CH2 और COOH, यही दे रखा है ब्यूटेनोइक एसिड। तो सोडा लाई रे, सोडा लाई यानी कि NaOH प्लस CaO को हीट कर दो दोस्तों, हीट करोगे तो CO2 रिमूव हो जाती है, जनरली अपन यही बात करते हैं। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, प्रोपेन का। तो इससे आप प्रोपेन बना सकते हो ब्यूटेनोइक एसिड से, ठीक है। प्रोपेनोइक एसिड से बना सकते हो क्या, प्रोपेनोइक एसिड की अगर अपन बात करें तो कितने कार्बन हो गए दोस्तों, 3 कार्बन हो गए। और इसका डीकार्बोक्सिलेशन करवाओगे तो क्या मिलेगा आपको, इथेन मिलेगा। अपने को क्या चाहिए था, प्रोपेन चाहिए था, इससे नहीं बना पाएंगे दोस्तों। 2 मिथाइल प्रोपेनोइक एसिड देख लो दोस्तों, 2 methyl propanoic acid, 2 methyl propanoic acid की अगर अपन बात करें तो ये हो गया 2 मिथाइल।
One two three, two methyl propanoic acid और सोडा लाइम की प्रेजेंस में हीट कर दो दोस्तों, CO2 remove हो जाएगी। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ये यहाँ पे यही तो मिलेगा, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये मिला है अपने को और यहाँ से ये रिमूव हो जाएगा और ये रिमूव हो गया तो क्या बन गई दोस्तों, प्रोपेन ही तो बनी। तो ये प्रोपेन है, ये प्रोपेन है, आपकी प्रोपेन बनाई जा सकती है किस किस से भला, ए और सी से बनाई जा सकती है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है अपने को, नाइन नंबर सवाल। देखिए बिल्कुल प्यारा सा सवाल, क्या कह रहा है दोस्तों, इनकरेक्ट पूछा गया है, इनकरेक्ट पूछा गया है। तो देख लो कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। एल्केन को क्या बोलते हैं दोस्तों, पैराफिन बोलते हैं। बहुत प्यारी सी बात है, पैराफिन। पैराफिन का मतलब क्या होता है दोस्तों, लेस रिएक्टिव, किसी के साथ रिएक्शन न करने वाली, सुधरे हुए लोग होते हैं ये। ठीक है, तो इसका मतलब सही बात बोल रहा है पैराफिन। ठीक है, एल्केन को पैराफिन बोलते हैं, एल्कीन को ओलिफिन बोलते हैं। ठीक है, और फिर अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, सेकंड नंबर की बात करें, सेकंड ऑप्शन देखिए, it is found that the reactivity of a halogen with alkane. Alkane के साथ रिएक्टिविटी की अगर अपन बात करेंगे तो ओहो Cl2 की ज्यादा कैसे हो सकती है, सबसे ज्यादा एक्सप्लोसिव रिएक्शन कौन देता है दोस्तों, फ्लोरीन देता है। तो सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी, F2 अंधेरे में ही रिएक्शन कर लेता है दोस्तों, यानी कि डार्क में रिएक्शन कर लेता है। Cl2 को लाइट चाहिए, Br2 को आपको बताया दोस्तों रिएक्शन करवाने के लिए इसको हीट करना पड़ता है, और I2 को गर्म करने के साथ साथ दो चार कान के नीचे लगानी भी पड़ती हैं, यानी कि क्या चाहिए आपको, कैटालिस्ट चाहिए, रिवर्सिबल रिएक्शन हो जाती है आयोडीन। ठीक है, तो सबसे ज्यादा एक्सप्लोसिव रिएक्शन कौन देता है, फ्लोरीन, बड़ा खतरनाक आदमी है, सबसे अंधेरे में ही काम कर लेता है अपना। तो इसका मतलब ये आपका इनकरेक्ट हो गया, इनकरेक्ट पूछा गया था, इसका मतलब अपने को आंसर सेकंड मिल गया। फिर आगे बढ़िए, Wurtz reaction is use for preparation of a higher alkane containing symmetrical carbon atoms. Yes, ये बात एकदम सत्य घटना पर आधारित है दोस्तों। एल्केन वुर्ट्स रिएक्शन से ओनली ऑन सिमेट्रिकल एल्केन का फॉर्मेशन कर सकते हो, एसिमेट्रिकल एल्केन का नहीं। अगर एसिमेट्रिकल एल्केन बनाने का आप प्रयास करोगे तो मिक्सचर ऑफ एल्केन मिलता है, फिर आपको वो प्योर एल्केन नहीं मिल पाएगी जो आप चाहते थे। ठीक है, तो किससे, किसका सममित कार्बन परमाणु की एल्केन का फॉर्मेशन करते हैं, तो ये बात सही है। फिर अगर अपन बात करें तो इन फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो इंटरमोलिकुलर वंडरवाल फोर्स अगर आप इंक्रीज कर देते हो तो इंक्रीज द मोलिकुलर साइज या फिर surface area of the molecule, ये सही बात है। अगर आपको मोलिकुलर वेट इंक्रीज हो रहा है, मॉलिक्यूल का साइज इंक्रीज हो रहा है, तो वंडरवाल इंक्रीज हो गए, बीपी इंक्रीज होंगे। ठीक है, तो ये भी बात क्या है दोस्तों, सत्य है। तो इनकरेक्ट पूछी गई थी, कौन सा आंसर मिल जाएगा दोस्तों, सेकंड। आगे बात करें तो सवाल नंबर अपने को कौन सा दे रखा है दोस्तों, दस नंबर।
देखिए आपको क्या दे रखा है, ये दे रखा है प्रोपाइल क्लोराइड, इसमें H2 डालना है और जिंक, जिंक के साथ में क्या करना है दोस्तों, आपको दे रखा है H पॉजिटिव यानी कि एसिडिक मीडियम दे रखा है। तो एसिडिक मीडियम में किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, प्रोपेन का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि रिड्यूस कर देगा ये, ठीक है। तो इसका मतलब क्या मिला दोस्तों, प्रोपेन, प्रोपेन मिल जाएगी दोस्तों। तो प्रोपेन अपने आंसर मिल गया होगा, कौन सा भला, थर्ड, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है, 11 नंबर सवाल क्या चाहता है दोस्तों आपसे, बिल्कुल प्यारा सा सवाल है। Halogenation of alkane is an example of, halogenation of alkane, alkane less reactive होती है फिर भी अपन जबरदस्ती रिएक्शन करवाते हैं, कौन सी, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवाते हैं दोस्तों, मुक्त मूलक प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। याद आ रही होगी आपको धुंधली धुंधली, यानी कि एल्केन दे रखी है आपको, इसका मोनोक्लोरिनेशन करवा दो, X2 दे दो, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, RCl प्लस SCl। ये कौन सी रिएक्शन है, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, इसमें रेडिकल बनते हैं, ठीक है। फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होती है, थ्री स्टेप में होती है, आपको पता है। प्रोपेगेशन यानी कि चेन इनिशियल स्टेप, सेकंड वाला कौन सा होता है चेन प्रोपेगेशन स्टेप, और लास्ट वाला कौन सा होता है चेन टर्मिनल स्टेप। तो कौन सा मिल जाएगा, free radical, free radical substitution reaction होती है दोस्तों, ठीक है। तो एल्केन का मेन कैरेक्टर कौन सा है, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। चलो आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 12 क्या दे रखा है दोस्तों, 12 नंबर सवाल क्या कर रहा है, वैद्युत अपघट्य करवाना है दोस्तों, इथेन, इथेन बनाना है, यानी कि कौन सी रिएक्शन हो गई, कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस रिएक्शन हो गई दोस्तों। तो इथेन किससे बना सकते हो दोस्तों, फर्स्ट ऑप्शन की अगर अपन बात करें तो आपको पोटेशियम एसीटेट दे रखा है, पोटेशियम एसीटेट की अगर आप रिएक्शन करवा दो, इलेक्ट्रोलाइसिस करवा दो, ठीक है, तो आपको क्या बनाना है, रेडिकल ही तो बनाना है, C S three radical, C S three radical एक दूसरे के हो जाएंगे और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, इथेन। इसका मतलब इसी से बना सकते हो, ठीक है। तो यहां पे क्या मिल जाएगा, साइड प्रोडक्ट की अगर अपन बात करें तो आपको क्या मिलेगा, CO2 रिमूव हो जाएगी, फिर आपको क्या मिलेगा, NaOH, और NaOH की जगह पर अपने पास क्या दे रखा है दोस्तों, K दे रखा है, तो KOH लगा दो और प्लस में H2। ये आपकी H2 कहां से, कैथोड से, और ये आपकी एनोड से CO2 रिमूव होती है, ठीक है। तो कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस की कहानी है, इसका मतलब इससे इथेन का फॉर्मेशन कर सकते हो, इससे कर सकते हो क्या दोस्तों, इससे ब्यूटेन का फॉर्मेशन कर सकते हो, यानी कि इलेक्ट्रोलाइसिस करवाओगे तो क्या मिलेगा आपको, रेडिकल मिलेगा, इथाइल रेडिकल मिलेगा, और इथाइल इथाइल आपस में कपलिंग करके किसका फॉर्मेशन कर देगा, ब्यूटेन का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है। तो इथेन बनाना है, इससे आप H2 और CO2 रिमूव कर सकते हो दोस्तों, इससे एल्केन का प्रिपरेशन नहीं कर सकते। इसमें और इसमें तो बात करें तो दोस्तों क्या मिलेगी, ब्यूटेन मिलेगी। तो कौन सा आंसर मिल जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर आपका मिल गया, ठीक है। चलो बेहद ही प्यारा सा सवाल है, देखिए इस बार NEET 2021 में आपसे पूछा गया था, ऐसा ही कुछ सवाल पूछा गया था जिसमें आपको कैल्शियम ऑक्साइड के बारे में पूछा गया था और आपने यहाँ उल्टा पूछ लिया है दोस्तों। देखो क्या पूछा गया है, कैल्शियम ऑक्साइड दे रखा है और एक्स पूछा गया है और किसका फॉर्मेशन कर रहा है, C H four N A two C O three, यानी कि सी ओ टू को रिमूव कर रहा है। डी कार्बोक्सिलेशन का एग्जाम्पल हो गया। तो डी कार्बोक्सिलेशन क्या कहता है, सोडा लाइम, सोडा लाई रे, तो सोडा कौन आएगा दोस्तों, N A O H plus C A O को क्या बोलते हैं, सोडा लाइम बोला जाता है। थ्री रेशियो वन में होता है ये, ठीक है। तो किसका यूज करोगे, NaOH का, यही होता है दोस्तों, NaOH, अमोनिया के यूज कर नहीं सकते, ठीक है। तो बिल्कुल आसान सवाल, बिल्कुल आसान सा आंसर। सवाल नंबर 14 क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि which of the following has the highest BP की बात कर रहा है। तो हाईएस्ट बीपी यानी कि बॉइलिंग पॉइंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मोलिकुलर वेट के और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके भला, ब्रांच के यानी कि साइड चेन के। तो मोलिकुलर वेट देख लो सबसे ज्यादा, बिल्कुल आसान सा सवाल है। नियोपेंटेन ब्रांच है और 5 कार्बन है, एन ब्यूटेन है, एन हेप्टेन है। सिंपल सा आंसर था अपना, कौन सा आ जाएगा, एन हेप्टेन, और इसमें आइसोब्यूटेन दे रखा है, तो जिसमें नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा होंगे उसमें मोलिकुलर वेट भी क्या होगा, ज्यादा होगा और बीपी भी क्या होगा, ज्यादा। नेक्स्ट सवाल की बात करते हैं। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल अपने पास, 15 नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, क्या चाहता है अपने से, मीथेन का क्लोरिनेशन करवा दो दोस्तों। और कौन सा स्टेप पूछा गया है, टर्मिनल स्टेप। कौन सा पूछा गया है, टर्मिनल स्टेप। अपने पीछे सवाल में अपने बात की थी एल्केन, एल्केन कौन सी रिएक्शन शो करते हैं, free radical substitution reaction show करते हैं दोस्तों। 3 स्टेप होते हैं उस मैकेनिज्म के, कौन कौन सी हैं, एक तो फर्स्ट आपको पता है रेडिकल का फॉर्मेशन होगा, ठीक है, कौन सा है, chain propagation, sorry chain initial step. Second वाला स्टेप जो आता है वो कौन सा है, चेन प्रोपेगेशन स्टेप, और थर्ड वाला कौन सा है, टर्मिनल स्टेप, यानी कि जिसमें रेडिकल रेडिकल आपस में एक दूसरे के हो जाएं, यानी कि कपलिंग कर लें तो उसे आप क्या बोलते हो, टर्मिनल स्टेप। टर्मिनल स्टेप कैसा होता है, एक्सोथर्मिक, यानी कि दो बिछड़े हुए लोग जब मिलते हैं तो एनर्जी रिलीज होगी। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो रेडिकल बन रहा है, रेडिकल बन रहा है, इसका मतलब ये कैसा है, चेन प्रोपेगेशन स्टेप है। यहां देखिए फर्स्ट में ही शुरुआत हो रही है रेडिकल बनने की, यहां पहले से रेडिकल था, रेडिकल से रेडिकल मिला है, और यहां पे कोई रेडिकल नहीं है, आपने रेडिकल का फॉर्मेशन किया है, इसका मतलब ये कौन सा है, चेन इनिशियल स्टेप है, ये चेन प्रोपेगेशन स्टेप है। ये देखिए रेडिकल है आपके पास और रेडिकल और एक कैसा है, वैलेंस मॉलिक्यूल है, यानी कि रेडिकल नहीं है, इसका आपने रेडिकल बना दिया, रेडिकल बना दिया, इसका मतलब ये कौन सा है दोस्तों, चेन प्रोपेगेशन स्टेप है। देखो रेडिकल रेडिकल एक दूसरे के हो रहे हैं, ठीक है, तो इसका मतलब रेडिकल रेडिकल आपस में कपलिंग करेंगे तो उसे क्या बोलेंगे, टर्मिनल स्टेप बोलेंगे। तो टर्मिनेशन का पूछा था, टर्मिनल कौन सा है दोस्तों, लास्ट वाला जिसमें रेडिकल रेडिकल मिलेंगे, मिलेंगे तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी। क्यों? क्योंकि एक स्टेबल मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो सवाल नंबर अपने को क्या दे दिया, 16।
देखिएगा दोस्तों क्या कह रहा है, which of the following following match is correct. ठीक है, कौन सा मिलान सही है, सही मिलान मिलाना है दोस्तों, मिला लो, बिल्कुल आसान सवाल, देख लो। अब इसकी अगर अपन बात करें तो इसमें कितने कार्बन है, आप इसको ऐसे लिख सकते हो ना, C H two C S three, C two H five दे रखा है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो C H two C S three. तो आपको नाम लिखना है, I U P A C name लिखोगे, सेम ग्रुप सेम साइड में है तो उसको सिस बोलोगे, सेम ग्रुप अपोजिट साइड में है तो उसको ट्रांस बोलोगे, यानी कि ये वाली कंडीशन आ जाए। ठीक है, सेम ग्रुप सेम साइड में है तो सिस, और ये शाहरुख खान वाली कंडीशन बन जाए, यानी कि अपोजिट हो जाए। ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे दोस्तों, ट्रांस बोलेंगे। यस कनो, तो ये कौन सी है, सेम ग्रुप सेम साइड में है तो इसे सिस कहेंगे। ठीक है, तो आईयूपीएसी नेम लिखेंगे तो पहले सिस तो यूज करोगे ही करोगे। अब नंबरिंग करोगे, नंबरिंग किधर से करोगे, डबल बॉन्ड को लेस नंबर मिले तो देख लो एक दो तीन वन टू थ्री, कहीं से भी कर लो दोस्तों। ये डबल बॉन्ड चीख चीख के कह रहा है किधर से भी आ जाओ, मैं आपका स्वागत करने के लिए तैयार हूं। ठीक है, तो इधर भी थर्ड नंबर पे और इधर पे भी थर्ड नंबर पे सब्स्टिट्यूएंट आ रहा है, तो किधर से भी करो तो वन टू थ्री क्या लिखोगे, थ्री नंबर पे क्या आ रहा है दोस्तों, मिथाइल आ रहा है। फोर नंबर पे भी क्या आ रहा है, मिथाइल, तो क्या लिख दोगे, three four di methyl. Total कितने कार्बन है, सिक्स, और थर्ड नंबर पे डबल बॉन्ड है तो इन लगा दोगे, इसका मतलब ये करेक्ट है। ठीक है, डाइपोल मोमेंट की अगर अपन बात करें तो C S three, C S three less E atom है, डबल बॉन्ड sp2 hybrid है, और ये कैसा है, sp3 है दोस्तों। ठीक है, तो इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन इधर देगा और ये इलेक्ट्रॉन भी क्या करेगा दोस्तों, इधर देगा, तो इधर देगा, एक दूसरे को क्या कर देंगे दोस्तों, कैंसिल आउट कर देंगे, कहानी खत्म। इसका मतलब डाइपोल मोमेंट जीरो। ठीक है, तो ये भी बात सत्य घटना पर आधारित है। इसकी अगर अपन बात करें तो ये सी एस थ्री अपने इलेक्ट्रॉन इधर देगा, ये सी एस थ्री इधर देगा। ठीक है, क्यों, किसका पूछा गया है, बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग बॉइलिंग पॉइंट की अगर अपन बात करें दोस्तों, यानी कि क्वथनांक की अगर अपन बात करें, बॉइलिंग पॉइंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यानी कि डिपेंड ऑन किस पे वाला, पोलरिटी पे। पोलरिटी जितनी ज्यादा होगी उसमें क्या होगा, इंट्रामोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स उतना ही क्या मिलेगा दोस्तों, ज्यादा मिलेगा। ज्यादा मिलेगा तो उसका बीपी भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो यहाँ पे पोलरिटी देखोगे, पोलरिटी किसकी ज्यादा है, यानी कि डाइपोल मोमेंट जिसका ज्यादा होगा उसी में पोलरिटी ज्यादा होगी, और पोलरिटी ज्यादा होगी तो इसका मतलब उनमें इंट्रामोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स उतना ही ज्यादा मिलेगा और बीपी भी ज्यादा मिलेगा। तो यहाँ पे बात करें तो ये C S three C S three, अब ये सिस कंडीशन है, यानी कि सी एस थ्री दोनों इधर दे रहे हैं, इधर दे रहे हैं, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन डायरेक्शन क्या होगी दोस्तों, डबल बॉन्ड की ओर हो गई, यानी कि हल्की फुल्की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आएगी। तो यहाँ पे बात करें तो ये एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। डाइपोल मोमेंट क्या मिला, इसका जीरो मिला और इसका नॉन जीरो मिला, इसका जीरो हो नहीं सकता और इसका जीरो है। तो किसका ज्यादा हुआ, सिस का ज्यादा हुआ, तो सिस का बीपी क्या मिलेगा दोस्तों, ज्यादा मिलेगा। ठीक है, तो बीपी वाला भी सही है, इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों, फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक है, बात दिमाग में बैठ गई होगी। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो सवाल नंबर 17 क्या कह रहा है दोस्तों, Arrange the following flowing hydrogen halide in order of their decreasing reactivity with ethene. Ethene के साथ क्रियाशीलता की बात हो रही है, किसकी भला? HX के साथ में, ठीक है। CH2 double bond CH2, आपने क्या किया है दोस्तों, H और X के साथ में रिएक्शन करवाने हैं। कौन सी रिएक्शन है? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है, ठीक है। तो ये डबल बॉन्ड इसके ऊपर अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगी, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होगा, फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा दोस्तों, X नेगेटिव इसका हो जाएगा, तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, एल्काइल हैलाइड का, ठीक है। अब अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, HF दे रखा है, मान लो HBr दे रखा है, HCl दे रखा है, ठीक है, और क्या दे रखा है, HBr दे रखा है और HI दे रखा है। ये तो भली भांति किसी के साथ रिएक्शन करना पसंद नहीं करता। अप टू डाउन मूव करने पर क्या हो रहा है दोस्तों, साइज इंक्रीज हो रहा है। साइज इंक्रीज होगा तो बॉन्ड लेंथ क्या हो रही है दोस्तों, इंक्रीज हो रही है। बॉन्ड लेंथ इंक्रीज होगी तो इसका मतलब bond energy, bond dissociation energy, bond energy क्या हो जाएगी दोस्तों, डिक्रीज हो जाएगी। डिक्रीज हो जाएगी तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी दोस्तों, इंक्रीज हो जाएगी। और एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रही है, इसका मतलब जल्दी H पॉजिटिव कौन देगा, HI देगा। क्यों, जल्दी जो हाइड्रोजन को भगा देगा वही जल्दी एल्कीन के साथ में रिएक्ट होगा। तो किसकी रिएक्टिविटी ज्यादा हुई दोस्तों, यही रिएक्टिविटी ऑर्डर आ जाएगा। तो HI की सबसे ज्यादा, उसके बाद में HBr, उसके बाद में HCl, HI, HBr, HCl। कौन सा आंसर मिल गया दोस्तों, सेकंड आंसर। यस नो, यस। चलो नेक्स्ट सवाल, बेहद ही प्यारा सा सवाल, आजकल कॉलम मैचिंग के सवाल बहुत ज्यादा देखे जा रहे हैं, ठीक है। तो NEET में यहाँ पे अगर अपन बात करें तो मिला दो कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड के साथ में, रिएक्शन दे रखी है, बिल्कुल प्यारी सी रिएक्शन। देखिए दोस्तों ये क्या दे रखा है आपको, सी सिक्स एच सिक्स यानी कि बेंजीन दे रखी है। बेंजीन की ये कौन सी रिएक्शन है, C S three C L A L C L three, Friedel Craft alkylation reaction है दोस्तों। सी एस थ्री कार्बोकैटायन मिलेगा, C S three carbocation electrophilic है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन प्रदर्शित कर देगा, यानी कि किसका फॉर्मेशन कर देगा, टोलुइन का। तो फर्स्ट के साथ में आप क्या मिला दोगे दोस्तों, बी को आपने मिला ही दिया है। फिर ये बेंजीन दे रखी है, बेंजीन की कौन सी reaction, electrophilic substitution reaction, C L two और A L C L three दे रखा है। यहां से भी क्या मिल जाएगा दोस्तों, C L C L A L C L three के साथ में रिएक्शन करवा दोगे तो क्या मिलेगा, सी एल पॉजिटिव इलेक्ट्रोफाइल मिलेगा। तो सी एल पॉजिटिव इलेक्ट्रोफाइल मिलेगा तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा आपका क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन इसका मतलब सेकंड का आपने किसके साथ मिलाया है दोस्तों, डी के साथ मिलाया है, ठीक है। फिर आपको क्या दे रखा है दोस्तों, सी सिक्स एच सिक्स यानी कि बेंजीन दे रखी है, और बेंजीन की रिएक्शन आप किसके साथ करवा दो, सी सिक्स एच सिक्स दे रखा है दोस्तों। तो सी सिक्स एच सिक्स की रिएक्शन आप किसके साथ करवा रहे हो, C S three CO और टू दे रखा है आपको, यानी कि ये दे रखा है एसिटिक एनहाइड्राइड। एसिटिक एनहाइड्राइड की रिएक्शन अगर आप AlCl3 के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो आप क्या मिलाओगे, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन है दोस्तों ये भी। ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पर लुटाएगा, जैसे ही इसने अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिया तो अपने को क्या मिल जाएगा, CH3CO। यहाँ पे A और C AlCl3 इस पे नेगेटिव, इसने अपना लोन पेयर डोनेट किया है तो क्या आ जाएगा, ये कुछ आ जाएगा अधिक विद्युत ऋणी, यानी कि मोर एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया। मोर एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ CO से इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, छीन लेगा, तो क्या मिल जाएगा CH3CO positive charge, acylenium ion का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये स्टेबल है due to back bonding, BB मिलने के कारण ये स्टेबल है। ये कौन सी रिएक्शन होगी, फ्री, फ्री यानी कि Friedel Craft acylation, Friedel Craft acylation. और ये कौन सी थी, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, और ये कौन सी होगी, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन हो गई, तो एसाइलेशन हो जाएगी, एसिटोफिनोन का फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, तो थर्ड का किसके साथ मिला दो दोस्तों, सी के साथ। फिर आपको क्या दे रखा है दोस्तों, ये दे रखा है sodium salt of carboxylic acid. ठीक है, तो सोडियम बेंजोएट दे रखा है, तो इसकी क्या करवा रहे हो दोस्तों, डीकार्बोक्सिलेशन करवा रहे हो, तो CO2 निकाल दो दोस्तों। CO2 निकालोगे किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, बेंजीन का। तो मिला लो दोस्तों, फर्स्ट का क्या, क्या आएगा, बी के साथ मिला है, बी के साथ मिला है, सेकंड वाला डी के साथ मिला है, थर्ड वाला सी के साथ मिला है और लास्ट वाला ए के साथ मिला है। कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर की ओर इशारा हुआ। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, सवाल नंबर 19। तो देखिएगा दोस्तों 19 नंबर सवाल क्या कहता है, यही कॉलम मैचिंग का बहुत ही शानदार प्यारा सा सवाल है एनसीईआरटी का। ठीक है, कॉलम को फर्स्ट रिएक्शन सेकंड के साथ मिला ही दीजिए। ठीक है, तो मिला दो साहब। ये क्या दे रखा है आपको, ये दे रखा है ट्रिपल बॉन्ड, यानी कि एसिटिलीन दे रखी है। तो एसिटिलीन को किसके साथ, रेड होठों से लगाइए जरा, रेड होठों से लगाओगे तो आपको क्या मिलेगा दोस्तों, बेंजीन मिल जाएगी। तो यहाँ बेंजीन मिल गई, तो बेंजीन पता नहीं ये कौन सा नशा करती है, सबसे ज्यादा इसी को नशा है, किसका भला, रेजोनेंस का। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो किसका फॉर्मेशन हो गया, देखो पॉलीमराइजेशन हो गया, तो पॉलीमराइजेशन यानी कि डी मिल जाएगा। ठीक है, तो एक को आपने किसके साथ मिला दिया दोस्तों, डी के साथ मिला दिया। अब इसमें डबल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड H2 दे रखा है, निकल प्लेटिनम प्लेडियम, ये कैटालाइटिक रिडक्शन दे रखा है। क्या काम करेगा दोस्तों, रिडक्शन का काम करेगा। रिडक्शन का मतलब H2 जोड़ने का काम करेगा, तो H2 जोड़े को किसे क्या बोलोगे, हाइड्रोजिनेशन कहोगे। तो हाइड्रोजिनेशन यानी कि सेकंड को किसके साथ मिला रहे हो आप, सी के साथ। फिर ये क्या दे रखा है दोस्तों, एल्कोहल दे रखा है, और एल्कोहल में आपने कंसंट्रेट H2SO4 डाल दिया, और कंसंट्रेट H2SO4 डाला तो क्या हो जाएगा दोस्तों, डिहाइड्रेशन हो जाएगा। ठीक है, वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा वो, और डिहाइड्रेशन हो जाएगा तो एल्कीन बन जाएगी, और एल्कीन जैसे ही आपको मिली तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, एल्कीन आपको मिल ही गई, एल्कीन आपको मिली यानी कि एथीन मिलेगी, और एथीन मिलेगी तो उसे क्या बोलोगे, डिहाइड्रेशन। तो मिला दो दोस्तों, थर्ड को किसके साथ मिलाओगे, बी के साथ मिलाओगे।
फिर लास्ट वाला क्या दे रखा है दोस्तों, एल्कीन दे रखी है और एल्कीन की HX के साथ में रिएक्शन करवा दो तो कौन सी रिएक्शन है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है दोस्तों। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन यानी कि हाइड्रोहेलोजिनेशन, हाइड्रोहेलोजिनेशन, HX का फॉर्मेशन यानी कि HX का एडिशन, हाइड्रोहेलोजिनेशन, ठीक है, एल्काइल हैलाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो मिला दो दोस्तों, फर्स्ट के साथ में डी मिलाइए, फर्स्ट के साथ में डी किस किस में मिल रहा है दोस्तों, एक बंदे में मिल रहा है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकेंड। यस नो। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, दो जीरो नंबर सवाल। देखिए दोस्तों बिल्कुल प्यारा सा सवाल, ये भी एनसीईआरटी का है। आप अब ये नहीं कह सकते कि ये फिनोल का है, नहीं दोस्तों, ये आप एनसीईआरटी पढ़िए, बेंजीन की ही रिएक्शन है, ये बेंजीन है यानी कि बेंजीन के प्रिपरेशन के लिए यूज करते हैं। तो देखिए ये क्या दे रखा है, फिनोल। फिनोल को जिंक डस्ट के साथ में हीट करिए तो क्या मिल जाएगा आपको, बेंजीन मिलेगी। और बेंजीन की आप कौन सी रिएक्शन करवा दीजिए, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन करवा ही दीजिए, ठीक है। क्या मिलेगा यहां से, C two H five positive मिलेगा, electrophilic substitution reaction, Friedel Craft alkylation. किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, एथाइल बेंजीन का फॉर्मेशन हो ही गया, ठीक है। तो देख लो एथाइल बेंजीन किसके पास है दोस्तों, थर्ड के पास है एथाइल बेंजीन। यस नो, अपने से क्या पूछा गया था, बी पूछा गया था, बी अपने आंसर मिल गया। नेक्स्ट 21 नंबर सवाल क्या दे रखा है दोस्तों, बिल्कुल प्यारा सा सवाल, ये भी अपनी एनसीईआरटी का बहुत ही खूबसूरत सवाल है, ठीक है। अब आपको पता होगा कि अगर आपने एल्काइन दे दी, ये एल्काइन दे रखी है और एल्काइन में आपसे कोई कहे कि आप रिडक्शन करवा दो, किसकी प्रेजेंस में, निकल, प्लेटिनम, प्लेडियम, या प्लेडियम अकेला भी दिया हो सकता है क्योंकि यहाँ पे पीडी अकेला दिया हुआ है, या पीडीसी भी दिया हो सकता है, तो वो किसका काम कर देगा दोस्तों, कंप्लीट रिडक्शन का काम करेगा, किसी की नहीं सुनेगा, वो सिर्फ अपना काम पूरा कर देगा, आधा अधूरा काम नहीं करेगा। लेकिन ये जो काम हो रहा है वो क्या हो रहा है दोस्तों, आंशिक बनाया आपने, यानी कि आंशिक अपचयन होना है, पार्शियली रिडक्शन करवाया जा रहा है आपको, ठीक है। अब पार्शियली रिडक्शन ये तो करेंगे नहीं, ये तो कंप्लीट रिडक्शन करेंगे। और अगर आपको H2 और यहां पे PD अकेला दे रखा हो या PD के साथ में C भी दे रखा हो तो भी कंप्लीट रिडक्शन करेगा, ठीक है। अब आपको ये एनसीईआरटी की पूरी लाइन पढ़नी है, लाइन से लाइन। वो क्या कहता है कि जब आप पार्शियली रिडक्शन करवाना चाहते हो तो पीडीसी के साथ में क्या दिया होना चाहिए, कोई भी पॉइजन्स वाला कंपाउंड दिया होना चाहिए। एग्जांपल की बात करें तो क्विनोलिन, जाइलिन, सल्फर, इनमें से कोई ऐसा कमीना है तो क्या काम कर देगा, वो पार्शियली रिडक्शन का काम करेगा दोस्तों, ठीक है। अगर ये सल्फर नहीं दिया होता तो ये एल्केन में कन्वर्ट हो जाता, ये पार्शियल रिडक्शन काम करेगा लेकिन सिस एडिशन का काम करेगा, तो क्या बन जाएगी दोस्तों, सिस एल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहां पे क्या बन जाएगी, आर डैश, और यहां पे आर एच और एच। जब सल्फर क्विनोलिन जाइलिन दी होगी तो ही वो लिंडलार रीजेंट का काम करेगी, अदरवाइज लिंडलार रीजेंट का काम नहीं करेगी। एनसीईआरटी का लिंडलार रीजेंट है ये, ठीक है, पीडीसी, ठीक है, प्लेटिनिकट चारकोल, ठीक है। तो यहां पे अगर अपन बात करें तो सल्फर क्विनोलिन जाइलिन, उसने लाइन लिख देखी है, ठीक है, तो पढ़िएगा गौर से।
तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या काम कर देगा, सिस एडिशन। और ये अपना क्या है, ब्रिज रिडक्शन है। सोडियम हो या फिर लिथियम हो, उसके साथ में लिक्विड अमोनिया दे रखी हो तो वो किसका काम करती हैं, ट्रांस एडिशन का काम करती हैं, यानी कि ट्रांस बन जाएगी आपको यहाँ पे आर डैश, यहाँ पे आर, एच और एच, यानी कि ए आपकी ट्रांस है और ये आपकी क्या है दोस्तों, सिस है। तो देख लो कौन है इसमें। अगर अपन बात करें तो ये तो कौन सी दे रखी है, सिस दे रखी है, तो ए अपनी सिस हो नहीं सकती। ए क्या दे रखी है दोस्तों, ट्रांस दे रखी है, देख लो। और ये क्या दे रखी है आपको, सिस दे रखी है। इसका मतलब कौन सा आंसर हो जाएगा, सेकंड आंसर। दोनों सिस हो नहीं सकती, दोनों ट्रांस हो नहीं सकती, तो कौन सा आंसर मिला दोस्तों, सेकंड आंसर मिला। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 22 नंबर सवाल क्या चाहता है दोस्तों, H B R benzoyl peroxide दे रखा है। बिल्कुल प्यारा सा सवाल, benzoyl peroxide free radical, free radical substitution reaction है, फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन है। ये कौन सी रिएक्शन है, एच बी आर का एडिशन। केवल एच बी आर ही पेरोक्साइड इफेक्ट का काम करता है, क्योंकि इसके बोथ प्रोसेस आर एक्सोथर्मिक, यानी कि इसके दोनों प्रोसेस कैसे होते हैं दोस्तों, एक्सोथर्मिक होते हैं। केवल एच बी आर ही पेरोक्साइड इफेक्ट का काम करता है। बेंजोइल पेरोक्साइड दे रखा है, बेंजोइल पेरोक्साइड की अगर अपन बात करें तो अपने पास क्या होता है, पी एच सी, ये क्या दे रखा है अपने को, सी दे रखा है, सी यू लिखा है, carbon carbon double bond oxygen लिखा है, double bond oxygen, oxygen oxygen, double bond और ओ और पीएच। इसका नाम क्या है, बेंजोइल पेरोक्साइड है। ठीक है, ये कार्बन चिक चिक के कह रहा है कि मैं इतना मजबूर हो गया, ऑक्सीजन से दूर हो गया, जिसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन लिंकेज आ जाए वो क्या है दोस्तों, पर लिंकेज है। ठीक है, पर निकल आते हैं उसके। मजबूरी का नाम महात्मा गांधी ही नहीं होता दोस्तों, क्या होता है, पर लिंकेज भी होता है, यानी कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड ये जल्दी ब्रेक हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो फ्री रेडिकल बनेंगे और वो रेडिकल बनेगा जो मोर स्टेबल होगा। रीअरेंजमेंट किसी प्रकार का रेडिकल में होता नहीं है, इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, रेडिकल बनेगा। तो पहले कौन चिपकता है इसमें, Br पहले जुड़ता है, तो Br पहले एडिशन करता है, यहाँ पे H पहले एडिशन नहीं करता। क्यों? क्योंकि सबसे पहले क्या दे रखा है आपको, HBr दे रखा है, यानी कि R और OR, इसको मैंने बेंजोइल पेरोक्साइड को ये लिखा है, तो इसका मतलब क्या मिलेगा, आर ओ रेडिकल मिलेगा। ये अब किसके साथ रिएक्शन करेगा, इसके रेडिकल बनाएगा, तो किसके साथ जुड़ेगा, ये हाइड्रोजन के साथ जुड़ेगा, तो आर ओ एच मिल गया और आपने को क्या मिला है, बी आर रेडिकल मिला है। अब ये एल्कीन के साथ रिएक्शन करेगा, ठीक है, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग, यानी कि एंटी का मार्कोनिक हूं दोस्तों, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बी आर रेडिकल। तो अब आपके पास दो चांसेस हैं कि बी आर रेडिकल या तो इधर जुड़े या फिर इधर जुड़े, वो बनाओगे जो मोर स्टेबल रेडिकल मिलेगा, यानी कि सी एच टू और बी आर, इसलिए बी आर पहले जुड़ता है तो ये फ्री रेडिकल बनता है। तो यहां से आप कौन सा रेडिकल बनाना चाहोगे, ये वाला रेडिकल बनाना चाहोगे, यहाँ पे बी आर लगाना चाहोगे, बाद में एच एडिशन होता है, तो कौन सा आंसर आएगा दोस्तों, सेकंड आंसर। यहाँ ब्रांच निकाल दी, ठीक है, बी आर को गायब भी कर दिया, यहाँ पे किसी और के साथ में बी आर जोड़ दिया, और यहाँ पे अगर अपन बात करें तो बी आर और बी आर दो जोड़ दिए, तो ये अपना आंसर नहीं हो सकता। कौन सा आंसर मिला दोस्तों, सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ, ठीक है।
नंबर ऑफ कार्बन काउंट कर लेना दोस्तों। इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 23 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों ट्वेंटी थर्ड नंबर की सवाल की अगर अपन बात करें तो बिल्कुल प्यारा सा सवाल है ये <coughs> एनसीईआरटी का। क्या कह रहा है दोस्तों, एक तो आपको क्या दे रखा है, कोल्ड कंसंट्रेट H2SO4 दे रखा है और एक डाइल्यूट दे रखा है। अब कोल्ड कंसंट्रेट H2SO4 दे रखा है तो वो तो क्या काम करेगा, एक H पॉजिटिव यानी कि एक तो H देगा और एक क्या जुड़ जाएगा, HSO4 ग्रुप जुड़ेगा, HSO4 ग्रुप जुड़ेगा, यानी कि H2SO4 आपको दे रखा है। ये अपने आयन में दोस्तों ब्रेक हुआ तो H positive plus HSO4 negative मिला, ठीक है। अब ये इसके साथ में रिएक्शन करेगा, रिएक्शन करेगा तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, पहले तो कौन जुड़ा, H पॉजिटिव जुड़ा, तो H पॉजिटिव यानी कि एल्कीन का काम ही है कौन सी रिएक्शन शो करना, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करना, तो यहां पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब कौन अटैक करेगा दोस्तों, HSO4 negative, HSO4 negative, negative इसके ऊपर अटैक करेगा तो क्या मिल जाएगा, ये CH2CS3 और यहां पे क्या लिख सकते हो, HSO4 SO4H, ठीक है। अब इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि OSO3 और H, वो एक ही बात है, ठीक है। लिखने का स्टाइल है वो, निकलने का अंदाज है, अंदाज अपना अपना, ठीक है। एक तो आपको ये मिल जाएगा, इसका मतलब अगर आपको कोल्ड कंसंट्रेट H2SO4 दे रखा है तो एल्कीन से ये मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये मिलेगा, ये मिलेगा, तो इसका मतलब ए आपका क्या मिलेगा, ये मिलेगा, ठीक है, यानी कि एल्काइल बाइसल्फेट, एल्काइल बाइसल्फेट यानी कि इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट बोल दो या बाइसल्फेट बोल दो, वो एक ही बात है। इसमें आपको डाइल्यूट दे दिया, और डाइल्यूट का मतलब क्या हो गया, अगर इसमें भी अगर आप डाइल्यूट डाल दोगे तो एल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा, तो डायरेक्टली क्या मिलेगा दोस्तों, एल्कोहल मिलेगा। तो यहां से क्या मिल जाएगा, C S three, C H two और ओ एच। तो ए आपका ये है, ए आपका ये है और बी आपका एल्कोहल है। इसमें ए आपका एल्कोहल है, नहीं हो सकता, बी भी आपका एल्कोहल है, इसमें ए आपका ये है और बी आपका ये है, ये भी नहीं हो सकता। इसका मतलब आपका कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या दे रखा है, 24 नंबर सवाल। क्या कहता है दोस्तों 24 नंबर सवाल, ये देखो डाइल्यूट KMnO4 दे दिया एक्वस। अब डाइल्यूट का नाम सुनते ही दोस्तों आपके दिमाग में घंटी टन टन, कौन मिला, पिंकी मिली। पिंकी मतलब यानी कि अगर अपन बात करें तो कूल डाइल्यूट एल्कलीन 1% KMnO4 सॉल्यूशन को क्या बोलते हैं दोस्तों, बेयर रीजेंट बोला जाता है। कौन से कलर का होता है, पिंक कलर का होता है, इसका मतलब पिंकी मिली। तो यहां पे अगर अपन बात करें तो ये किसका काम करता है, हाइड्रोक्सिलेशन का काम करता है, यानी कि पिंक कलर ब्राउन कलर में भूरिये में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि ब्राउन कलर मिलेगा। तो डाईहाइड्रोक्सिलेशन यानी कि ग्लाइकोल का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों। तो OH OH जोड़ने का काम करता है। कैसा एडिशन होता है दोस्तों, सिन एडिशन होता है ये, ठीक है। और ये क्या है, बेयर अभिकर्मक है, बेयर रीजेंट है, बेयर रीजेंट है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, ये।
ठीक है, इसी में दे रखा है आपको ग्लाइकोल। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या है, ऑक्सीडेशन कर दिया, और ऑक्सीडेशन तो कब करता, KMnO4 dilute नहीं होता, क्या नहीं होता, KMnO4 oxidation करता वो, ठीक है, और रूम टेम्परेचर भी नहीं होता, उसके लिए क्या चाहिए दोस्तों, टेम्परेचर चाहिए। यस कनो, ये रूम टेम्परेचर दे रखा है आपको 273 केल्विन, तो डाइल्यूट भी दे रखा है, एक्वा सॉल्यूशन दे रखा है, इसका मतलब 1% सॉल्यूशन दे रखा है, तो क्या मिल जाएगा आपको, डाइओल का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, बेयर रीजेंट है ये। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 25 नंबर सवाल, KMnO4 दे रखा है दोस्तों, KMnO4 K2Cr2O7 acidic basic medium दे रखा हो तो इसका मतलब ये क्या काम कर देगा, ऑक्सीडेशन का काम करता है। और पिछले सवाल में अपने को डाइल्यूट दे रखा था, इसका मतलब वो बेयर अभिकर्मक का काम करता है, बेयर रीजेंट का काम करता है दोस्तों। तो ये क्या काम कर देगा, ऑक्सीडेशन कर देगा, और ऑक्सीडेशन करेगा तो एक तो किसमें चेंज हो गया दोस्तों, आइसोब्यूटीन दे रखी है ये, isobutylene double bond CH2 KMnO4 oxidised कर देगा, इसको किसमें चेंज कर देगा, कीटोनों में, और कीटोन का जनरली ऑक्सीडेशन नहीं होता, तो किसमें चेंज हो गया दोस्तों, एसीटोन में। और ये क्या मिल जाएगा दोस्तों, पहले फॉर्मेल्डिहाइड बनेगा और फॉर्मेल्डिहाइड किसमें चेंज हो जाएगा, फॉर्मिक एसिड में चेंज हो जाएगा, और फॉर्मिक एसिड मोर रिएक्टिव है, इसका मतलब किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, CO2 और वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अपने से क्या पूछा है, CO2 और एसीटोन के बारे में पूछा है, तो पहला एसीटोन और दूसरा CO2, ए और बी के बारे में पूछा है, ए और बी अपने को ये मिलेगा। यस नो, जी हाँ। <clears throat> Next सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 26 नंबर सवाल, देखिए क्या कह रहा है, ओजोनोलाइसिस करवाना है, पहले ओजोन की रिएक्शन करवाइए, ओजोन की रिएक्शन करवाओगे तो दोस्तों क्या मिल जाएगा, C S three, C H, C H और सी एस थ्री। ओजोनोलाइसिस करवा ही दो, ओजोन रिएक्शन करेगी, ओजोनाइड का फॉर्मेशन कर देगी। अब इसमें जिंक और वाटर दे रखा है तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एसिटल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन अपने से क्या पूछा है, ए पूछा है, तो ए अपना क्या है दोस्तों, ओजोनाइड है, तो ए अपना क्या है दोस्तों, ओजोनाइड के बारे में पूछा गया था, ठीक है। तो सवाल का ध्यान भी रखें भी पूछा क्या गया है कि लास्ट बी तक पहुंचा दिया आपने और आपसे पूछ लिया गया था, ए ही बीच में ही रास्ते में ही आपको उतरना था और आप चले गए कहीं और, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें दोस्तों तो कौन सा दे रखा है, 27 नंबर सवाल। देखिए दोस्तों 27 नंबर सवाल बेहद ही प्यारा सवाल है। <clears throat> एल्कीन दे रखी है और एल्कीन की रिएक्शन आप किसके साथ करवा रहे हैं, बी टू एस सिक्स या फिर बी एस थ्री ईथर के साथ करवा रहे हैं दोस्तों, ठीक है, टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन ईथर ही है, तो C S three C H double bond C H two, यहाँ पे अपने को क्या दे रखा है, बी एस थ्री ले लो या फिर क्या ले लो दोस्तों, बी टू एस सिक्स ले लो, एक ही बात है, अपने बी एस थ्री का यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो अब इन दोनों में से ई एन किसकी ज्यादा है दोस्तों, ये एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग एडिशन करता है। एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग यूँ ही नहीं हो जाता दोस्तों, कोई ना कोई तो रीजन हुआ होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ तो प्लस आई वाला है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर जाएगी इधर जाएगी, तो यहाँ पे इन दोनों में से नेगेटिव और पॉजिटिव किसके ऊपर आएगा, बी की ई एन तो होती है दोस्तों, ई एन मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होती है बोला दो होती हैं, और इसकी कितनी होती है 2.1, तो ज्यादा किसकी है हाइड्रोजन की, तो इसके ऊपर क्या आएगा नेगेटिव और इस बंदे पर क्या आएगा पॉजिटिव। तो देखो इस पे नेगेटिव आ रहा है तो ये वाला बंदा इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, यूँ ही नहीं एंटी मार्कोनिकॉफ हो गया दोस्तों, कोई ना कोई तो कारण रहा होगा तभी हुआ है। यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों बी एच टू, ठीक है। अब जितने हाइड्रोजन होंगे उतनी बार ये दोबारा फिर रिएक्शन कर लेगा, ले दे के आपको क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा C S three C H two, यानी कि ट्राई एल्काइल बोरेन का फॉर्मेशन हो गया, ये आपको बी मिल गया। अब यहाँ पे एच टू ओ टू दिया होता तो आप क्या करवा देते हैं, हाइड्रोलाइसिस करवा देते, ओ एच ओ एच जोड़ देते, यानी कि अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देते। लेकिन यहाँ पे अपने को क्या दे दिया दोस्तों, एसिटिक एसिड दे दिया। अब एसिटिक एसिड से इसको हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो क्या मिलेगा दोस्तों, अब आपको पता है एसिटिक एसिड में क्या होता है, ये होता है C S three C double O और एच, ये तो एसिडिक है, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, एच पॉजिटिव देगा, ये तो एच पॉजिटिव देगा, तो इसके ऊपर क्या है नेगेटिव और इस पे क्या है दोस्तों पॉजिटिव। तो बताइए नेगेटिव के पास तो H जाएगा और इसके पास क्या जाएगा दोस्तों, एसिटेट ग्रुप जाएगा। इसका मतलब क्या मिल गया C S three C H two C H two को एक H और मिल गया, तो किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, प्रोपेन का फॉर्मेशन हो गया। Yes no, C S three C H two C S three, ठीक है। ऐसा सवाल NEET 2016 में भी देखा गया था, ठीक है। <clears throat> चलो अगर अपन बात करें तो कौन सा आंसर मिल जाएगा, एल्केन, ठीक है, क्या मिल गई, एल्केन। नेक्स्ट आगे बात करें तो सवाल नंबर 28 देखिएगा दोस्तों, 28 नंबर सवाल आपका क्या कह रहा है, देखो एनसीईआरटी के बहुत ही प्यारा सा सवाल। अगर इस यहाँ तक की अगर अपन बात करें तो कोई लेना देना नहीं है, लेकिन एनसीईआरटी में ये लिखा हुआ है इसलिए मैंने सवाल में डाला है कि कैल्शियम ऑक्साइड को कार्बन के साथ में अगर आप रिएक्शन करवा दोगे तो सीओ रिमूव हो जाएगी और कैल्शियम कार्बाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। सवाल यहीं से अपना पैदा होता है, लेकिन फिर भी अपने एनसीईआरटी में ये दे रखा है इसलिए आपको यादाश्त करवा दूँ मैं, ठीक है, कि कैल्शियम ऑक्साइड है उसमें कार्बन के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो क्या मिल जाएगा, कैल्शियम कार्बाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा और सीओ रिलीज हो जाएगी, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बाइड दे रखा है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, कैल्शियम प्लस टू शो करता है और ये क्या शो करता है माइनस टू, यही है कैल्शियम कार्बाइड। तो यहाँ पे अपने हाइड्रोलाइसिस करवा रहे हैं और हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो आपको पता है उसमें H पॉजिटिव और क्या होता है OH नेगेटिव, तो नेगेटिव वाले के पास क्या जाएगा H और H के पास यानी कि पॉजिटिव वाले के पास क्या जाएगा दोस्तों नेगेटिव वाला। तो ये तो क्या मिल जाएगा आपको C2H2 मिल जाएगी और C2H2 और एक क्या मिल जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, यानी कि इसके दो मोल यूज कर सकते हो आप, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, एसिटिलीन का फॉर्मेशन हो गया। ये एल्काइन के प्रिपरेशन की फर्स्ट मेथड आपकी एनसीईआरटी की, यानी कि इथाइन, ठीक है, क्या मिल जाएगी दोस्तों, इथाइन मिल गई, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, सवाल नंबर 29।
29 यानी कि मोर ईएन एटम के साथ में जब भी हाइड्रोजन होगा तो एसिड बेस रिएक्शन होगी, यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को उसके सोल्ट में से क्या कर देगा दोस्तों, रिप्लेस कर देगा, हटा देगा, रिमूव कर देगा, एसिड बेस रिएक्शन। तो ये बेस है और ये एसिड है, तो एसिड बेस रिएक्शन हो गई, H ले जाएगा, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, C S three triple one negative charge, ये मिल गया। ये किसका फॉर्मेशन हो गया, न्यूक्लियोफाइल का फॉर्मेशन हो गया। और ये किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हो, सी एस थ्री और आई के साथ। ये न्यूक्लियोफाइल अब इसके ऊपर अटैक करेगा, आई को जाना ही पड़ेगा, एस एन दो रिएक्शन हो गई, एस एन टू, ठीक है, क्या मिल जाएगा दोस्तों, टू ब्यूटाइन का फॉर्मेशन हो गया, ट्रिपल बॉन्ड, और यहाँ पे सी एस थ्री क्या मिल जाएगा दोस्तों, सेकेंड आंसर। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो थ्री जीरो नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, थ्री जीरो नंबर सवाल देखिए क्या दे रखा है, एल्कोहलिक केओएच दे रखा है। एल्कोहलिक केओएच किसका फॉर्मेशन करेगा, ए का हाइड्रोजन निकालेगा और एक है बी आर निकालेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी H है और यहाँ पे भी क्या दे रखा है H, कोई सा भी H रिमूव कर सकता है दोस्तों, दोनों एक जैसे शकल वाले हैं, ठीक है। तो नेगेटिव और पॉजिटिव कोई सा भी हटा दो, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, ये बोन यहाँ पे और बी आर चला गया, किसका फॉर्मेशन हो गया, C S three C double one C H two और यहाँ पे क्या आ जाएगा बी आर. ये भी बनाया जा सकता है और आप ये भी बना सकते हो सी एच, यहाँ पे क्या आ जाएगा सी एच और बी आर, दोनों में से कोई भी बनाया जा सकता है दोस्तों, कोई कंपलसरी नहीं है कि ये बनेगा, दोनों बनाए जा सकते हैं। अब दोनों में यानी कि ये भी बनाया जा सकता है, बट आपने क्या पूछा है बी यानी कि N A N S two के साथ में और रिएक्शन करवाइए। अब इन दोनों की N A N S two के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो क्या पाओगे दोस्तों, नेगेटिव पॉजिटिव, यहां से भी H रिमूव हो सकता है और यहां से भी H रिमूव हो सकता है, इसके ऊपर अटैक करेगा, ये भागेगा भागेगा, ठीक है। डीहाइड्रोहेलोजिनेशन ई टू रिएक्शन दोस्तों भगा दिया, तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, C S three triple one C H, ये मिलेगा दोस्तों। आगे रिएक्शन और नहीं दी हुई, अदरवाइज ये एक बार फिर रिएक्शन कर लेता, वो अपने ऑप्शन में नहीं है, इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों, क्यों एसिड बेस रिएक्शन कर लेता जैसे पिछले सवाल में अपने की थी, तो क्या बन जाएगा प्रोपाइन, प्रोपाइन तक की रिएक्शन रोक दी गई है, तो आंसर अपना क्या मिलेगा प्रोपाइन। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को थ्री वन नंबर सवाल क्या दे रखा है दोस्तों, अगर अपन बात करें तो थ्री वन में देखिए एल्काइन दे रखी है, यानी कि एसिटिलीन दे रखी है, एसिटिलीन के हाइड्रेशन करवाना है, कुचरोव रिएक्शन है दोस्तों, कुचरलो कुचरोव रिएक्शन करवाओगे यानी कि खुसरोव रिएक्शन करवाओगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, यानी कि हाइड्रेशन करवा रहे हो आप H पॉजिटिव और डाइल्यूट H2SO4 और Hg प्लस दो दे रखा है, ठीक है, 333 केल्विन, ठीक है। तो यहाँ पे रिएक्शन करवाओगे तो वही होगा दोस्तों, एक साइड में H जोड़ दो और एक साइड में क्या जोड़ दो, OH जोड़ दो, ठीक है, जलयोजन करवा दिया आपने, ठीक है, हाइड्रेशन करवा दिया। ये कौन सी फॉर्म है दोस्तों, इनोल फॉर्म है। इनोल किसमें जाना चाहेगी दोस्तों, कीटो कीटो फॉर्म में जाना चाहेगी, यानी कि टोटोमेरिज्म करवा दो दोस्तों, आइसोमेरिज्म यानी कि टोटोमेरिज्म, टोटोमेरिज्म जहां पे हाइड्रोजन के टोटे पड़ जाए उसे क्या कहते हैं, टोटोमेरिज्म, यानी कि हाइड्रोजन की शिफ्टिंग के कारण फंक्शनल ग्रुप क्या हो जाए दोस्तों, चेंज हो जाए, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है, टोटोमेरिज्म कहा जाता है। कौन सा आंसर मिल जाएगा दोस्तों, ए और बी दोनों पूछे गए थे।
ये सवाल आपको एनसीईआरटी में यानी कि NEET में देखा गया था। NEET में अगर इस सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, ये सवाल अपने से पूछा गया था, इसका हाइड्रेशन करवाया हुआ था, आपने ये दे दिया, ठीक है। तो ऐसे सवाल आपको मिलते रहेंगे। इसकी अगर अपन बात करें तो 32 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, 32 की बात करें तो देख लो, ethene when react with Br2 in the presence of CCl4। Ethene दे रखी है दोस्तों, एथीन, एथीन की किसके साथ रिएक्शन करवा दो दोस्तों, ट्रीटमेंट करवा दो Br2 CCl4, यानी कि Br2 कैसी होती हैं, ब्राउन, रेडिश ब्राउन कलर की होती हैं, ये अनसेचुरेशन टेस्ट शो करती हैं। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, बी आर बी आर आ जाएंगे, बी आर बी आर क्या नेम हो जाएगा, one two one two di bromo ethane का फॉर्मेशन हो जाएगा, वन टू डाई ब्रोमो इथेन, यानी कि सेकेंड आंसर। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो दोस्तों कौन सा दे रखा है, 33 नंबर सवाल, जिंक मेटल दे रखा है दोस्तों। जिंक मेटल के साथ में हीट करोगे तो क्या काम हो जाएगा दोस्तों, वी यानी कि D halogenation, D halogenation, D halogenation करवा दोगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, प्रोपीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि आपको क्या मिल जाएगी दोस्तों, प्रोपीन मिलेगी, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 34 नंबर सवाल, बिल्कुल लॉलीपॉप है दोस्तों सवाल, बिल्कुल लॉलीपॉप सवाल है, NEET लेवल सवाल है, एनसीईआरटी के सारे के सारे सवाल हैं। एचबीआर के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों, आपने एल्काइन दे रखी है और एल्काइन की एचबीआर के साथ में रिएक्शन करवा दो, ठीक है। तो क्या जोड़ोगे, पहले H पॉजिटिव जोड़ोगे, इलेक्ट्रॉन तो इधर ही जाएंगे, इधर जाएंगे तो इस पे नेगेटिव और इस पे पॉजिटिव आएगा, तो ये तो पॉजिटिव है तो ये इसके पास जाएगा और Br इस साइड में आ जाएगा, क्या बन जाएगा C S three C double bond C H two और यहाँ पे क्या आ जाएगा Br। एक बार फिर Br का एडिशन करवाना है तो ये तो कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, तो फिर H पॉजिटिव और Br, तो एक ही नन्ही सी जान पे दो Br आ जाएंगे, यानी कि एक ही कार्बन पर दोनों के दोनों Br पाए जाएंगे। तो अपने को आंसर कौन सा मिल जाएगा, बी। ए और बी दोनों पूछे गए हैं, ए और बी, ये अपना हो नहीं सकता, ये अपना हो नहीं सकता, ये अपने कोई रोक नहीं सकता, तो इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड आंसर अपने को मिल जाएगा। यस नो, जी हाँ। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 35 नंबर सवाल देख लो, सोडा लाइम दे रखा है दोस्तों, सोडा लाई रे, तो सोडा लाइम की प्रेजेंस में क्या हो जाएगा दोस्तों, CO2 रिमूव हो गई, किसका फॉर्मेशन हो गया, CH4 का, CH4 का क्लोरिनेशन करवा दो, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, CH3 Cl का, और सोडियम और ड्राई ईथर का आना, वुड्स रिएक्शन की याद दिलाना और इथेन का बन जाना, क्या है दोस्तों, वुड्स रिएक्शन ही तो हुई, तो क्या मिल जाएगा आपको, इथेन बन जाएगा। आपसे क्या पूछा गया है, सी पूछा गया है, तो सी आपका क्या मिल जाएगा दोस्तों, इथेन। यस नो, जी हाँ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, 36 नंबर सवाल देखिए, एल्कोहलिक केवच दे दिया आपको, एल्कोहलिक केवच दे रखा है तो क्या बना देगा, डी हाइड्रोहेलोजिनेशन कर देगा, एल्कीन बना देगा। एल्कीन की रिएक्शन आप किसके साथ करवाइए दोस्तों, B R two C C L four के साथ करवाइए। B R two C C L four के साथ करवाओगे तो दोनों पे क्या आ जाएगा दोस्तों, जैम बनेगा या विसिनल? विसिनल डाईहेलाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, तो विसिनल आपको मिल जाएगा। आपसे क्या पूछा गया है? बी पूछा गया है और बी आपका आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो बेहद ही प्यारा सा सवाल है ये 37 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों, H two S O four दे रखा हो या एस ओ थ्री दे रखा हो या फिर फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक एसिड दे रखा हो, ये किसका काम करता है दोस्तों? सल्फोनेशन का काम करेगा, यानी कि सल्फोनेशन एस ओ थ्री एच जोड़ने का काम करेगा। सल्फोनेशन करवा दो दोस्तों, क्यों? क्योंकि इसमें जो इलेक्ट्रोफाइल मिलता है वो कौन सा होता है? एस ओ थ्री होता है, यानी कि ये खुद ही एच टू एस ओ फोर जो है वो खुद ही एसिड और खुद ही बेस का काम करता है। यानी कि क्या दे रखा है दोस्तों? एच टू एस ओ फोर दे रखा है, एक मॉलिक्यूल तो H पॉजिटिव देगा और एक एच टू एस ओ फोर यानी कि बेस की तरह बेस की भूमिका में रहेगा दोस्तों। तो जैसे ही इसने अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पे लुटाया तो क्या बन जाएगा दोस्तों? डबल बॉन्ड, मोरियन एटम के ऊपर क्या आ जाएगा? Positive charge. मोरियन एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बर्दाश्त नहीं कर सकता, एच टू ओ को रिमूव कर देगा। क्या बन जाएगा? O S double bond O double bond O और सनम के ऊपर क्या आ गया दोस्तों? पॉजिटिव, यानी कि सल्फर पे पॉजिटिव। पॉजिटिव चार्ज नहीं रखना चाहता, ये क्या कर देगा दोस्तों? बीवी दिला देगा, यानी कि बैक बॉन्डिंग। जैसे ही इसको बीवी मिली दोस्तों क्या आ जाएगा? Double bond S double bond O और डबल बॉन्ड ओ। अब इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, मोरियन एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं रख पाएगा, नहीं रख पाएगा तो H को कहेगा तू चला जा। तो जैसे ही वो चला गया, चला गया तो क्या छोड़ गया? SO3 छोड़ गया दोस्तों, ये इलेक्ट्रोफाइल। ठीक है, अब इसके ऊपर बेंजीन अटैक करेगी, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देगी और किसका फॉर्मेशन कर देगी? बेंजीन सल्फोनिक एसिड का फॉर्मेशन कर देगी, सल्फोनेशन हो गया। ठीक है, कोई इलेक्ट्रोफाइल पूछे तो कौन है इसमें? SO3। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है? 38 नंबर सवाल, बिल्कुल प्यारा सवाल दोस्तों। क्या पूछा गया है? इनकरेक्ट पूछा गया है। कोल्ड डाइल्यूट 1% एल्कलीन KMnO4 को क्या बोलेंगे दोस्तों? बेयर रीजेंट बोलेंगे, सही बात है। Alkene react with H positive intermediate carbocation, yes सही बात है। कोई भी एल्कीन आपको दे दी, ठीक है, इसके ऊपर H पॉजिटिव का रिएक्शन करवाया, एल्कीन कौन सी रिएक्शन शो करेगी? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करेगी, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा। यस नो? जी हाँ। Alkene react with ozone give ozonide, yes. Alkene के साथ में अगर आप ओजोन की रिएक्शन करवा दोगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों? ओजोनाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और यहाँ पे ऑक्सीजन ऑक्सीजन ओजोनाइड का फॉर्मेशन हो गया, ये मिलेगा। ठीक है, फिर ओजोनोलाइसिस करवा दो। फिर R M G X known as Baeyer reagent, Baeyer reagent नहीं होता, बेयर रीजेंट तो ये है, इन दोनों में से एक गलत था, तो कौन सा गलत है? फोर्थ गलत है आपका, इसका मतलब ये आपका आंसर हो गया, कौन सा? फोर्थ आंसर। यस नो? जी हाँ। <clears throat> नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों? 39 नंबर सवाल आपको दे रखा है। 39 नंबर सवाल क्या कर रहा है? Which of the following react with Grignard reagent give alkane.
Acid base reaction, Zerewitinoff method. देखो दोस्तों, अगर आपको आर एम जी एक्स यानी कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट दे रखा है और इसकी रिएक्शन आप किसके साथ करवा रहे हो, जेड और एच। इसके पास क्या है नेगेटिव, इसके पास क्या है पॉजिटिव, ये एसिडिक हाइड्रोजन है, इस पे पास नेगेटिव, इस पे पॉजिटिव, ये वाला इसके ऊपर अटैक करेगा, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, एल्केन का फॉर्मेशन होगा। अब ये जेड क्या क्या हो सकता है, जेड मोरियन एटम हो सकता है, क्या हो सकता है, मोरियन एटम। और ये मोरियन एटम कौन कौन हो सकते हैं, fluorine, oxygen, nitrogen, triple bond, सनम और कालिया। इनके साथ में अगर मोरियन एटम के साथ में हाइड्रोजन है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन करवाओगे तो एसिड बेस रिएक्शन होगी, एल्केन का फॉर्मेशन होगा। इस रिएक्शन को आप क्या बोलते हो, जेरी विटिनोफ मेथड बोला जाता है, जेरी विटिनोफ मेथड। तो एल्केन का फॉर्मेशन कौन कर सकता है, मोरियन एटम के साथ में हाइड्रोजन है, इसके पास है क्या, नहीं है, इसके पास है क्या, जी हाँ, इसके पास है क्या, नहीं है, इसके पास है क्या, नहीं है। टर्मिनल अल्काइन होती तो होता, ठीक है। तो कौन सा है, अल्कोहल। अल्कोहल के साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट रिएक्शन करवा दोगे, ठीक है, तो क्या मिल जाएगा, एल्केन का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है, फोर जीरो नंबर सवाल, which of the following is a structure of gammexane. Gammexane की स्ट्रक्चर की पूछा गया है दोस्तों। गैमेक्सेन कौन सी होती है, वही ट्रिपल सिक्स भूतों का नंबर ट्रिपल सिक्स, जिसको प्यार से क्या बोलते हैं, B H C, benzene hexachloride बोला जाता है, बेंजीन हेक्सा क्लोराइड बोला जाता है। यही है गैमेक्सिन, यही है लिंडेन भी इसी को बोलते हैं दोस्तों। जब आप बेंजीन की रिएक्शन, ये बहुत ही प्यारे सा सवाल है, यानी कि बेंजीन की रिएक्शन आप सी एल टू के साथ करवा दो, सी एल टू के साथ में करवा ही देना, और वो भी कहाँ पे, एक्सेस में करवाना दोस्तों। अधिकता में करवाओगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा B H C, benzene hexachloride, ठीक है। ये फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होती है दोस्तों, फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होती हैं, ठीक है। जनरली जो बेंजीन है वो कौन सी रिएक्शन शो करती है, E S R reaction show करती हैं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। बट ये कौन सी रिएक्शन है, free radical, free radical addition reaction है। कौन सी, फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन है, ठीक है। एनसीईआरटी की खूबसूरत रिएक्शन है, इसी में बोलते हैं, इसका नाम ही है दोस्तों बेंजीन हेक्सा क्लोराइड, ठीक है, बेंजीन से बना है इसलिए, ठीक है, जबरदस्ती से बनाया है इसलिए। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, यही आपका गैमेक्सिन है, यही आपका बी एच सी है, यही आपका लिंडेन भी है, यही है, ठीक है। तो थर्ड आंसर। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा दे दिया, फोर वन नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, क्या पूछा गया है, which of the following reaction take place according to Markovnikov. Markovnikov rule के अकॉर्डिंग, मार्कोनिखाउ, ठीक है। मार्कोनिकॉफ रूल क्या कहता है दोस्तों कि H पॉजिटिव का एडिशन वहां पे होगा जहां पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन क्या हो, ज्यादा हो, मार्कोनिकॉफ ये कहता है, ठीक है। और अगर सिमेट्रिकल एल्कीन दे रखी है तो उसके ऊपर मार्कोनिकॉफ और एंटी मार्कोनिकॉफ दोनों ही रूल काम नहीं करते दोस्तों। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, एच बी आर दे रखा है, और एच बी आर क्या काम करता है दोस्तों, एक एच पॉजिटिव और एक बी आर, ठीक है। पेरोक्साइड दिया होता तो आपको पता है वो किसका काम कर देता, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग काम कर देता। तो एच बी आर आपको पता है एच पॉजिटिव के ऊपर टक करेगा और फिर बी आर जुड़ जाएगा, तो ये मार्कोनिकॉफ रूल ही है दोस्तों। मार्कोनिकॉफ रूल कहता है कि डबल बॉन्ड पे पॉजिटिव वाले का एडिशन वहां होगा जहां पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा हो, नेगेटिव वाले का एडिशन वहां होगा जहां पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम हो। ठीक है, कम है वही हुआ है। तो ये मार्कोनिकॉफ रूल है। इसकी अगर अपन बात करें तो ये तो रिएक्शन ही उल्टी होगी, देखो ये तो हो ही नहीं सकता, ये एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग चिपका रखा है। इसमें एच बी आर पेरोक्साइड नहीं दिया हुआ था, इसमें पेरोक्साइड दे रखा है, तो ये तो खरास रूल के अकॉर्डिंग है, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग है, तो ये मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो नहीं कर रहा है और ये रिएक्शन ही गलत थी। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो एच बी आर यहाँ पे दोनों की दोनों क्या दे रखी हैं, सिमेट्रिकल एल्कीन C H two C H two दे रखा है, सिमेट्रिकल किधर भी जोड़ो मार्कोनिकॉफ भी वही कहेगा, एंटी मार्कोनिकॉफ भी वही कहेगा। इसका मतलब मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग अगर अपन बात करें तो कौन सा आएगा, फर्स्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है, 42 नंबर सवाल क्या दे रखा है दोस्तों, intermediate during the addition of HCl of propene presence of peroxide, peroxide की प्रेजेंस में रिएक्शन करवानी है प्रोपीन पर। देखो C H three C H double bond C H two और यहाँ पे किसकी एडिशन करवा रहे हो, एच सी एल, और आपको क्या दे दिया, पर ऑक्साइड, यानी कि पेरोक्साइड इफेक्ट काम करवाना है, बेंजोइल पेरोक्साइड दे दिया, ठीक है, कोई भी दे दिया, आर टू ओ टू दे दिया, ठीक है, तो पेरोक्साइड दे रखा है, तो पेरोक्साइड आपको पता है ओनली ऑन एच बी आर he show करता है, क्योंकि एच बी आर के ही दोनों प्रोसेस कैसे होते हैं दोस्तों, एक्सोथर्मिक होते हैं। एच सी एल, एच आई ये काम नहीं करता, यानी कि ऐसे गंदे काम वो नहीं करेगा, नहीं करेगा तो इसके ऊपर पेरोक्साइड का कोई फायदा नहीं है, इसका एक स्टेप एक्सोथर्मिक और एक एंडोथर्मिक होगा, इसका मतलब एच बी आर ही पेरोक्साइड इफेक्ट शो करता है, एच सी एल कदापि नहीं करेगा। तो ये आयनिक रिएक्शन शो करेगा। पहले कौन चिपकेगा दोस्तों, एच पॉजिटिव, एच पॉजिटिव जुड़ेगा तो क्या बन जाएगा दोस्तों, इंटरमीडिएट कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन हो जाएगा, और इंटरमीडिएट कार्बोकेटाइन उसके बाद में Cl नेगेटिव इसके साथ चिपक ही जाएगा। ठीक है, तो क्या मिलता है दोस्तों, जोड़ने पर इंटरमीडिएट की बात हुई है तो इंटरमीडिएट क्या मिलेगा दोस्तों, रेडिकल ना ना, क्या मिलेगा, कार्बोकेटाइन। कार्बोकेटाइन कौन सा वाला, आइसोप्रोपाइल कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन हो गया। सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ। आगे बढ़ते हैं, कौन सा दे रखा है, फोर्टी थर्ड नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो the by by which of the following reagent ethene and ethyne can be differentiate. ठीक है, डिफरेंशिएट कौन करेगा, विभेदित कौन करेगा दोस्तों। डिफरेंशिएट करने के लिए आपको पता है, एक तो आपको क्या दे दी, इथीन दे दी, और एक आपको क्या दे दी दोस्तों, इथाइन दे दी। अब इथाइन और इथीन दोनों ही हैं, अब इसकी किसके साथ रिएक्शन करवा के इन दोनों को डिफरेंशिएट कर सकते हो, सेपरेट कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये एल्काइन है, ये एल्कीन है। ठीक है, तो B R B R two C C L four के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो दोनों ही रिएक्शन कर लेंगे। ये तो अनसेचुरेटेड टेस्ट होता है, आपको पता है। ठीक है, ये तो रेडिश ब्राउन कलर का है, इसके साथ में क्या हो जाएगा, कलरलेस हो जाएगा, डीकलर्ड हो जाएगा, तो दोनों के साथ ही रिएक्शन करेगा, तो इसका मतलब इससे तो नहीं बता सकते। और डाइल्यूट के एम एन ओ फोर आपको पता है, डाइल्यूट के एम एन ओ फोर किसका काम करता है, ओ एच जोड़ने का काम करता है, इसका मतलब वो भी हाइड्रोक्सिलेशन करेगा और खुद कैसा हो जाएगा, पिंकी से ब्राउन कलर का हो जाएगा, इसका मतलब इससे भी आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। अमोनिकल अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट से कर सकते हो। जी हाँ कर सकते हो। अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट अगर आप जान दोगे तो उसे क्या बोलते हैं दोस्तों? बेयर रीजेंट, सॉरी क्या कहा जाता है? टोलेन रीजेंट कहा जाता है, टोलेन रीजेंट कहा जाता है। और टोलेन रीजेंट टर्मिनल अल्काइन के साथ में व्हाइट पीपीटी शो करता है दोस्तों। रजत दर्पण नहीं बनाएगा, सिल्वर मिरर नहीं बनाएगा। सिल्वर मिरर तो कौन बनाते हैं? एल्डिहाइड जैसे लोग बनाते हैं, यस नो, ठीक है। ग्लूकोज बनाता है, फ्रक्टोज बनाता है, अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड बनाते हैं, हेमी एसिटिल बनाते हैं, ठीक है, और फॉर्मिक एसिड बनाता है, वो सिल्वर मिरर बनाते हैं। ये रजत दर्पण सिल्वर मिरर नहीं बनाएगा दोस्तों। Terminal alkyne Tollens test positive देती हैं बट व्हाइट पीपीटी शो करती हैं, वो सिल्वर मिरर का फॉर्मेशन नहीं करती। तो क्या आ जाएगा? C H triple bond C और ए जी, क्या मिलेगा आपको? व्हाइट पीपीटी। तो व्हाइट पीपीटी बनाएगी, श्वेत अवक्षेप बना देगी, लेकिन एल्कीन ये रिएक्शन नहीं करेगी। तो इसका मतलब किससे डिफरेंशिएट कर सकते हो? अमोनीकृत AgNO3 यानी कि टोलेन रीजेंट से कर सकते हो, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, 44 नंबर सवाल क्या चाहता है दोस्तों अपने से? ये कह रहा है कि कोई ऐसी एल्कीन पकड़ो जिसका ओजोनोलाइसिस आप करवाओ और एसीटोन मिल जाए। देख लो, इससे करवाओगे तो एसीटोन मिलेगा, कदापि नहीं। इससे एसीटोन मिलेगा नहीं, इससे ऑक्सीजन ही तो देने हैं, ठीक है। तो इससे एसिटल्डिहाइड मिलेगा और इससे अगर बना, बनाओगे तो एसीटोन एसीटोन हो जाएगी कि हो गई थी मार्केट में क्या चीज, एसीटोन, एसीटोन के दो मोल मिलेंगे, ठीक है। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, ओजोनोलाइसिस करवा दो, फोर्थ आंसर पालो। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 45 नंबर सवाल, the order of increasing reactivity of the following compound towards HCl। HCl के साथ में यानी कि एल्कीन की HCl के साथ में रिएक्टिविटी देखनी है। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन आपको पता है दोस्तों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं किसके, स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन के। इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन की अगर अपन बात करें तो ये इथाइल कार्बोकैटायन मिलेगा, ये आइसोप्रोपाइल कार्बोकैटायन मिलेगा और ये टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन मिलेगा। तो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी, 3 2 1 की मिलेगी, 3 2 1, 3 2 1, यही आंसर आएगा दोस्तों। क्यों? क्योंकि एल्कीन की रिएक्टिविटी किससे देते हैं, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन मिलेगा, और जिस भी रिएक्शन में इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन मिलेगा उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, रिएक्टिविटी। तो कौन सा आंसर मिला, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है, 46 नंबर सवाल क्या पूछा गया है, बिल्कुल आसान सा सवाल है। ऐसा सवाल NEET में पूछा गया था, वहां पे आपको क्या पूछा गया था दोस्तों, आइसोब्यूटाइल ग्रुप पूछा गया था। यहां आपने क्या पूछ लिया, सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप पूछा गया है। बिल्कुल आसान सवाल, ठीक है। What is the structure of the secondary butyl group in an organic compound, ठीक है। तो किसी कार्बनिक यौगिक में द्वितीयक ब्यूटाइल समूह की संरचना क्या हो सकती है, ये तो एक डिग्री कार्बन है, एक डिग्री है तो इसका नाम क्या हो गया, एन ब्यूटाइल। ये देखो ये कार्बन कैसा है, 3 डिग्री है, तो 3 डिग्री के लिए क्या यूज करोगे, टर्सरी ब्यूटाइल, ठीक है।
और इसकी अगर अपन बात करें तो क्या है दोस्तों, वन टू, टू डिग्री है, और टू डिग्री के लिए क्या यूज करोगे दोस्तों, सेकेंडरी यूज करोगे। ये वन डिग्री है दोस्तों, और ये क्या है, आइसोब्यूटाइल। आइसो कब यूज करते हैं, टर्मिनल एंड से सेकंड नंबर कार्बन पर, टर्मिनल एंड से सेकंड नंबर कार्बन पर सिंगल सी एस थ्री है तो आइसो यूज करेंगे। अब इसके लिए आइसो यूज नहीं कर सकते, टर्मिनल एंड से सेकंड नंबर कार्बन पर इथाइल है, टर्मिनल एंड से सेकंड नंबर पे कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये कैसा है, सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप है। तो अपने से क्या पूछा गया था, सेकेंडरी ब्यूटाइल, कौन सा आंसर, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ। आगे बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है अपने को, 47 नंबर सवाल। 47 नंबर सवाल की अगर बात करें तो the one among the following compound which the most reactive towards electrophilic nitration. Nitration करवाओगे तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पाओगे, और इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में आपको पता है दोस्तों E S R, E S R electrophilic substitution reaction directly proportional है किसके, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप के। यानी कि प्लस वाले, प्लस वाले बेंजीन रिंग पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करते हैं, माइनस वाले डिक्रीज करते हैं। तो इसका मतलब प्लस वाले इंक्रीज करेंगे, माइनस वाले डिक्रीज करेंगे। ये आपको क्या दे रखी है दोस्तों, बेंजीन दे रखी है, ये नाइट्रोबेंजीन दे रखी है, और नाइट्रोबेंजीन पे कौन सा इफेक्ट हो गया दोस्तों, माइनस एम इफेक्ट हो गया, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो गया। टोलुइन दे दिया दोस्तों, टोलुइन में क्या हो गया दोस्तों, अल्फा हाइड्रोजन हो गए, अल्फा हाइड्रोजन यानी कि हाइपर कॉन्जुगेशन शो कर देगा, ये प्लस वाला हो गया यानी कि प्लस एच प्लस आई, ठीक है। बेंजोइक एसिड क्या आ जाएगा दोस्तों, माइनस एम आ जाएगा। बेंजोइक एसिड का भी कौन सा इफेक्ट है, माइनस एम इफेक्ट है। ये तो कैसा हो गया, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो गया, ये भी डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो गया, ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है। तो सबसे ज्यादा एक्टिवेटिंग ग्रुप कौन है, टोलुइन, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है अपने को, 48 नंबर सवाल। क्या कह रहा है दोस्तों, 48 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो बिल्कुल आसान सा सवाल। HCl, HCl के साथ में पेरोक्साइड दे दिया। अब आपको पता है दोस्तों HCl peroxide के साथ में काम नहीं करता, आयनिक रिएक्शन करेगा, अपने स्वभाव को चेंज नहीं करेगा। इसका एक प्रोसेस एक्सोथर्मिक, एक एंडोथर्मिक होगा, इसलिए एंटी मार्कोनिकॉफ रूल फेल। कौन सा rule, Markovnikov rule, intermediate carbocation बनाओ, लुप्त उठाओ, ठीक है। रीअरेंजमेंट हो रहा है तो करवाओ, नहीं तो Cl चिपकाओ। और HBr दिया होता तो वो anti Markovnikov Kharasch rule peroxide effect का काम करता, अब पेरोक्साइड इफेक्ट काम नहीं करेगा। तो क्या जोड़ोगे दोस्तों, H पॉजिटिव Cl नेगेटिव, तो इसने अपना लोन यानी कि पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसको दे दी, तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, इंटरमीडिएट कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन हो गया C six H five C S three C H two और सी एस थ्री, और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया दोस्तों। अब इसको क्या दे दो, सी एल नेगेटिव दे दो। अब सी एल नेगेटिव दोगे तो कहां पे मोस्ट स्टेबल है ये, ड्यू टू रेजोनेंस। कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ, ठीक है। तो कौन सा आंसर मिल गया आपने को, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें <coughs> तो क्या दे रखा है अपने को 49 नंबर सवाल, देखिएगा दोस्तों क्या कह रहा है, which of which of the following is the ortho para directing for electrophilic substitution reaction. Ortho और पैरा डायरेक्टिंग की बात हो रही है तो प्लस वाले ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग होंगे, माइनस वाले मेटा डायरेक्टिंग होंगे। प्लस वाले बेंजीन रिंग पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करेंगे तो ऑर्थो और पैरा पे नेगेटिव चार्ज आएगा, माइनस वाले जो होंगे वो ऑर्थो और पैरा पे क्या लाएंगे, पॉजिटिव चार्ज लाएंगे। इसका मतलब स्वाभाविक सी बात है कि पॉजिटिव वाला ऑर्थो और पैरा पे तो आ ही नहीं सकता। कहां जाएगा वो, कहां जाएगा, मेटा पे जाएगा। मेटा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देखेगा कि यहां कुछ खाने को मिल सकता है, तो यहां ऑर्थो और पैरा की बात हो रही है तो कौन सा काम करेगा, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप यानी कि प्लस वाले काम करेंगे। OCH3 का कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, प्लस एम होता है। NO2 का कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस एम। इसका भी कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस एम। इसका भी कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस एम। प्लस एम किसको बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अटैच एटम के पास लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज है तो प्लस एम, ठीक है। और किसी कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अटैच एटम और नेक्स्ट एटम के बीच में क्या हो दोस्तों, डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड हो, और अटैच एटम से नेक्स्ट एटम की ईएन क्या हो दोस्तों, ज्यादा हो, तो उसे कौन सा इफेक्ट कहा जाता है, माइनस एम कहा जाता है, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग आपका फर्स्ट एनिसोल, ठीक है। ये एनसीईआरटी का ही सवाल है दोस्तों, इलेवेंथ का ही सवाल है, हाइड्रोकार्बन का ही सवाल है, ठीक है। बेंजीन पढ़ें अधिक जानकारी के लिए। यहां पे अगर अपन बात करें तो देखो बिल्कुल प्यारा सा सवाल, पॉइजन्स गैस लेविसाइट का फॉर्मेशन किससे कर सकते हो बताओ, किस रिएक्शन से किया जा सकता है, पहली से ही किया जा सकता है। एसिटिलीन दे रखी है आपको, ठीक है। एसिटिलीन की AlCl3 के साथ में रिएक्शन करवा दो, क्या मिल जाएगा दोस्तों, C H C H double bond C H, एक साइड में सी एल जोड़ दो और एक साइड में क्या जोड़ दो, ए एस सी एल की टू। इसको क्या बोला जाता है, लेविसाइट बोला जाता है दोस्तों। लेविसाइट सेकंड वर्ल्ड वार में यूज हुई थी, पॉइजन्स गैस है, सेकंड वर्ल्ड वार में यूज हुई थी। फर्स्ट वर्ल्ड वार में आपको पता है मस्टर्ड ऑयल गैस का यूज किया गया था, ठीक है। तो कौन सा आंसर मिल जाएगा आपको, फर्स्ट वाला आंसर मिल जाएगा। एल्काइन की रिएक्शन है यानी कि एसिटिलीन की रिएक्शन है ये। फिर अगर अपन बात करें तो इसको क्या बोलते हैं, लेविसाइट बोला जाता है। नेक्स्ट क्या दे रखा है, 51 नंबर सवाल, the shape of methane, ethene और इथाइन, ये भी आपके एनसीईआरटी का सवाल है, ठीक है। तो बहुत ही प्यारा सा सवाल है। मीथेन आपको ये दे दिया सी एच फोर, ये आपको क्या दे दिया दोस्तों, इथीन, और ये आपको क्या दे दिया दोस्तों, इथाइन, ठीक है। अणु की शेप पूछी गई है यानी कि हाइब्रिडाइजेशन शेप डिसाइड करता है। इसमें कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है दोस्तों, sp3 है। इसमें कौन सा है, sp2 है। इसमें रेखा मैंने तुझे पहली बार देखा, तो इसका मतलब इसकी तो स्ट्रक्चर कैसी हो गई दोस्तों, लीनियर हो गई। और इसकी अगर अपन बात करें तो कैसी हो गई दोस्तों, प्लेनर हो गई, यानी कि यही वाली स्ट्रक्चर मिलेगी, प्लेनर, प्लेनर हो गई यानी कि ट्राइगोनल प्लेनर।
क्या मिलेगी? प्लेनर। और इसकी अगर अपन बात करें तो कैसी है? टेट्राहेड्रल है। तो देख लो दोस्तों, टेट्राहेड्रल, प्लेनर और लीनियर, ठीक है। तो देख लो पहला रिस्पेक्टिवली पूछा है तो क्या आ जाएगा? यही आएगा, इथाइन रेखीय है तो इसका मतलब फर्स्ट आंसर, ठीक है। बिल्कुल आसान सा सवाल है, ठीक है। ये भी सवाल पूछा जाता है, सी एच फोर में कितने बोन एंगल है, नंबर ऑफ बोन एंगल, ठीक है, कितने हैं? छह बोन एंगल है, ये आपको पता है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, 52 नंबर सवाल, a hydrocarbon of formula C six H ten absorb only one one molecule of H two upon catalytic hydrogenation. जब आप C six H eight, C six H ten का क्या करवाते हो, कैटालाइटिक हाइड्रोजिनेशन करवाते हो, यानी कि निकल, प्लेटिनम, प्लेडियम इनकी प्रेजेंस में जब आप रिडक्शन करवाओगे तो क्या मिल जाएगा, सी सिक्स एच टेन है ये, तो क्या मिलेगा, वन मोल को एब्जॉर्ब करेगा, वन मोल को एब्जॉर्ब करेगा, यानी कि सी सिक्स एच ट्वेल्व का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है। वन मोल एब्जॉर्ब करेगा, अपॉन ओजोनोलाइसिस करवाओगे तो ये मिलता है, ठीक है। अब ये फ्लोविंग कंपाउंड है, आपको प्रोडक्ट मिला है। जब आपने इसका ओजोनोलाइसिस करवाया तो आपको क्या मिला, कार्बन डबल बॉन्ड, यहाँ पे क्या दे रखा है, H C H two C H two C H two, कितनी टाइम है, चार टाइम है, यहाँ सी डबल ओ और एच ओजोनोलाइसिस करवाया तो ये प्रोडक्ट मिला। अब आपको एल्कीन चाहिए, कौन सा हाइड्रोकार्बन हो सकता है, ओजोनोलाइसिस करवाते हैं तो डबल बॉन्ड को ब्रेक करके आप क्या लगाते हो दोस्तों, डबल बॉन्ड को ब्रेक करके आप क्या लगाते हो, ठीक है, ऑक्सीजन तो चिपकाते हो, तो वो ऑक्सीजन को हटा के डबल बॉन्ड वापस लगा दो, ये डबल बॉन्ड यानी कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन आपने उड़ा दिया तो कितने कार्बन की रिंग बन गई, one two three four five six, six की रिंग बन गई, यानी कि एक इसमें क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड, यही मिला है, तो इसका मतलब साइक्लोहेक्सीन का फॉर्मेशन हो गया दोस्तों। तो आपका क्या था, साइक्लोहेक्सीन है, वन मोल को ही एब्जॉर्ब करेगा, एल्काइन नहीं हो सकती, एल्काइन होती तो वो टू मोल को एब्जॉर्ब करती, ठीक है। तो आपको क्या मिली दोस्तों, साइक्लोहेक्सीन मिली। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, फिफ्टी थर्ड नंबर सवाल देख लो, क्या कह रहा है, find the product B of the following reaction sequence of one butyne. One butyne की रिएक्शन करवाइए दोस्तों एच सी एल के साथ में। अब आपको पता है ये इलेक्ट्रॉन लीजिंग ग्रुप है, इधर देगा, इस पे नेगेटिव, इस पे क्या आएगा नेगेटिव, और इस पे पॉजिटिव, इस पे पॉजिटिव और इस पे नेगेटिव, ये नेगेटिव वाला इसके पास आया तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, C S three C H two और यहाँ पे डबल बॉन्ड सी एच टू और सी एल आ गया। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवानी है, एच आई के साथ। ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर ही जाएगी, इधर जाएगी तो इस पे नेगेटिव और इस पे क्या आ जाएगा दोस्तों, पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, यहाँ तो आई आएगा, आई आएगा, इसका मतलब एक ही कार्बन पर दोनों पे क्या आएंगे दोस्तों, आई आएंगे, तो एक ही कार्बन पर आई कौन है दोस्तों, यही है। वो भी कौन से नंबर पे, सेकंड नंबर कार्बन पर आई और सी एल दोनों मिलेंगे। यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे दे रखा है, इसका मतलब ये अपना आंसर नहीं हो सकता। कौन सा आंसर मिल गया, सेकंड आंसर। यस नो बी अपने से पूछा गया था। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, 54 नंबर सवाल।
देखिएगा दोस्तों 54 नंबर सवाल की हाइड्रेशन करवाना है, करवा दो। हाइड्रेशन करवाओगे तो सबसे पहले कौन जुड़ेगा दोस्तों? सबसे पहले एडिशन होगा H पॉजिटिव, यानी कि एल्कीन कौन सी रिएक्शन, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन देती हैं, तो H पॉजिटिव जुड़ेगा तो क्या बन जाएगा, C S three positive charge, two degree intermediate carbocation मिला है। जिस भी रिएक्शन में दोस्तों इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाए उसमें क्या हो जाएगा, रीअरेंजमेंट करवा दो दोस्तों, पुनर्विन्यास। सी एस थ्री उछल कूद करता हुआ इधर आ जाएगा, ठीक है, दो डिग्री से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा दोस्तों, तीन डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, C H C S three और यहाँ पे C S three positive charge. अब एच टू इसके ऊपर अटैक कर देगा, अटैक कर देगा तो यहाँ ओ एच आ जाएगा। कौन सा आंसर मिल जाएगा, फर्स्ट आंसर की ओर इशारा हुआ, ठीक है। तो ये अपने को कौन सा मिल गया, फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 55 नंबर सवाल। देखिए 55 नंबर सवाल क्या कर रहा है, which of the following give propyne on hydrolysis. Propyne का फॉर्मेशन कौन करेगा, देखो ये दे दिया ए एल एल्यूमिनियम कार्बाइड दे रखा है four C three C three, इसको आप ब्रेक कर दो, क्या मिल जाएगा, एल्यूमिनियम प्लस थ्री शो करता है तो कितना आ जाएगा, चार, चार तीन बारह यानी कि ट्वेल्व। और इसकी अगर अपन बात करोगे तो क्या आएगा, माइनस बारह, तीन यानी कि थ्री माइनस फोर। अब इसमें हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो दोस्तों H पॉजिटिव इधर आएगा और OH नेगेटिव इधर आएगा, तो क्या मिल गया, सी एच फोर, प्रोपाइन नहीं मिली। Mg दे दिया दोस्तों, Mg प्लस टू और सी थ्री, तो इसको ब्रेक करोगे तो Mg क्या शो करता है, प्लस दो शो करता है, और कितने Mg दे रखे हैं, दो Mg दे रखे हैं, दो, ठीक है, तो चार हो गए। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी थ्री माइनस चार। अब H पॉजिटिव इसको दोगे और OH नेगेटिव इसको दोगे तो क्या बन जाएगा, सी थ्री एच फोर, और सी थ्री एच फोर के क्या बना सकते हो दोस्तों, ये आइसोमर बना सकते हो, C S three C triple one C H बना सकते हो ना मजे से, यस, ये हो गई आपकी प्रोपाइन, ये इसका मतलब ये आंसर हो गया। फिर अगर अपन बात करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, B E B E plus दो और कार्बन कितना आएगा, माइनस चार यानी कि सी एच फोर। इसकी बात करें तो पीछे सवालों में आपने की थी प्लस दो और माइनस दो, ठीक है, तो इससे एसिटिलीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो कौन सा आंसर मिल जाएगा दोस्तों, सेकेंड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें दोस्तों तो कौन सा आ रहा है, 56 नंबर सवाल। ये कह रहा है कि ethane is formed when X is heated with soda lime then X will be, X क्या है, ठीक है, X की बात हो रही है दोस्तों, X क्या होगा, तो इथेन का फॉर्मेशन करना है, तो इथेन का फॉर्मेशन करने के लिए आप सोडा लाइम चाहिए आपको, तो सोडा लाइम आपको एथेनोइक एसिड दे दिया, एथेनोइक एसिड को सोडा लाइम के साथ में हीट करोगे तो सी एच फोर मिलेगी, मेथेनोइक एसिड को करोगे तो एच टू मिलेगी, उससे तो एल्केन का फॉर्मेशन नहीं हो सकता। प्रोपेनोइक एसिड दे दिया आपको, प्रोपेनोइक एसिड दे रखा है, C H two C double O H दे रखा है, सोडा लाइम के साथ में आपने हीट किया, हीट किया तो क्या कर जाएगा दोस्तों, सी ओ टू रिमूव हो गई, सी ओ टू रिमूव हो गई तो किसका फॉर्मेशन हो गया, इथेन का फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, इथेन का फॉर्मेशन हो गया। तो प्रोपेनोइक एसिड अपना आंसर हो गया। ब्यूटेनोइक एसिड से प्रोपेन का फॉर्मेशन कर सकते हो, इथेन का फॉर्मेशन नहीं कर सकते। अगले ने इथेन पूछा है तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड आंसर।
नेक्स्ट सवाल बहुत ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों, OMDM रिएक्शन है, ऑक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। वैसे देखा जाए तो दोस्तों ऑक्सी मर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन आपके एनसीईआरटी में नहीं है, फिर भी अपने बहुत बार पढ़ाते हैं, ठीक है, और आप लोग पढ़ते भी हो, तो बिल्कुल आसान सा सवाल है, हो सकता है आपको भविष्य में पूछा भी जा सकता है, इसलिए अपन करवाते हैं रिएक्शन। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, मर्क्यूरिक एसीटेट दे रखा है, मर्क्यूरिक एसीटेट, और उसके बाद में क्या दे रखा है आपको दोस्तों, डीमर्क्यूरेशन करवाना है, सोडियम बाई, सोडियम बोरोहाइड्राइड से आपको रिडक्शन करवा देना है। तो मार्कोनिकोफ या एंटी मार्कोनिकोफ, मार्कोनिकोफ रूल के अकॉर्डिंग वाटर का एडिशन होता है ओवरऑल इस रिएक्शन में, यानी कि यहाँ पे मार्कोनिकोफ लगा दो दोस्तों, इस साइड में क्या आ जाएगा, नेगेटिव आएगा, इस साइड में क्या आएगा, पॉजिटिव, यानी कि यहाँ पे H और यहाँ पे OH। तो Markovnikov rule, no intermediate carbocation, ठीक है, साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट का फॉर्मेशन होता है, साइक्लिक मर्क्यूरेनियम आयन का फॉर्मेशन होता है, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है। नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन उसे बोला जाता है जिसमें कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज नहीं होता, मरकरी पे होता है यहाँ, ठीक है। तो कौन सा आंसर मिल जाएगा दोस्तों, थर्ड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है, 58 नंबर सवाल, ये आपकी एनसीईआरटी का ही है, एनसीईआरटी का सवाल, यानी कि एचबीओ रिएक्शन है आपके, तो एचबीओ यानी कि हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करवा दो दोस्तों, किसके अकॉर्डिंग, एंटी मार्कोनिकोफ रूल, वो मार्कोनिकोफ है, ये क्या है, एंटी मार्कोनिकोफ रूल के अकॉर्डिंग, नो इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन, ठीक है। तो यहाँ पे एक नंबर ओवरऑल वाटर का एडिशन होता है एंटी मार्कोनिकोफ, यहाँ पे एच आ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, OH। कौन सा आंसर मिल जाएगा दोस्तों आपको, फर्स्ट आंसर की ओर इशारा हुआ, बिल्कुल आसान सवाल, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 59 नंबर सवाल, पैराफिन का जनरल फॉर्मूला आपसे पूछा गया है। पैराफिन किसको बोलते हैं दोस्तों, एल्केन को बोला जाता है, और एल्केन का फॉर्मूला आपको पता ही है दोस्तों, एल्केन की जीएफ क्या होती है, C N H two N plus दो, ठीक है। ओलिफिन का अगर आपसे पूछता तो कौन सा होता, हाँ ये ओलिफिन है, ठीक है, ये क्या है, ओलिफिन, ओलिफिन एल्कीन को बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। ये जनरल फॉर्मूला है, जीएफ है उसकी, जीएफ का मतलब जनरल फॉर्मूला है दोस्तों, ठीक है। जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंच गया कभी ना, वहां नहीं जाना है, यहीं रहना है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, छह जीरो नंबर सवाल, बिल्कुल आसान सा सवाल है दोस्तों। The number of sigma and pi bond in pentane one ene four yne. तो पहले तो स्ट्रक्चर बनाइए, C H two C H और C H C H C triple bond C H, यहां दो, यहां पे डबल बॉन्ड। अब इसका नंबरिंग कर लो, एक दो तीन चार पांच, यही पूछा गया था दोस्तों।
आपसे क्या पूछा गया है, पेंट वन इन फोर आइन, ठीक है, number of sigma pi bond count करना है आपको, रिस्पेक्टिवली पूछा गया है। नंबर ऑफ हाइड्रोजन काउंट कर लो और कार्बन कार्बन के बीच में एक बॉन्ड काउंट कर लो, वो तो आपका सिग्मा बॉन्ड है, और पाई बॉन्ड आपको स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन, तीन तो आपके पास क्या है, पाई बॉन्ड है, तीन पाई बॉन्ड है। और आपसे क्या पूछा गया, तीन पाई बॉन्ड इसमें भी है, तीन पाई बॉन्ड इसमें भी है, तीन पाई बॉन्ड इसमें भी है। अब सिग्मा बॉन्ड की बात आ गई दोस्तों, अब आपसे रिस्पेक्टिवली पूछा गया है तो इसका मतलब ये और ये आंसर हो सकता है, ये हो नहीं सकता क्योंकि सिग्मा पहले आएगा पाई बाद में आएगा। तो सिग्मा गिन लो दोस्तों, दो तीन चार पांच और दो सात आठ नौ और एक दस, तो दस आपके पास सिग्मा है। इसका मतलब कौन सा आंसर, सेकंड आंसर इशारा हो गया, ठीक है। ये दोनों देखो शकल में एक जैसे हैं, लेकिन आपसे रिस्पेक्टिवली पूछ लिया अगले, तो सिग्मा पहले पाई बाद में, जो पहले दिया हुआ वो पहले आएगा, बाद में दिया हुआ वो बाद में आएगा, ठीक है। पहले आओ पहले पाओ। फिर अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है, सिक्सटी वन नंबर सवाल, nitration of benzene by nitric acid and sulphuric acid. तो कौन सी रिएक्शन होती है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। नाइट्रेशन करवाना है तो दोस्तों ये किसका काम करता है, नाइट्रिक एसिड बेस का काम करता है, सल्फ्यूरिक एसिड किसका काम करता है, एसिड का काम करता है। और इन दोनों से इलेक्ट्रोफाइल जो बनता है वो क्या बनता है, NO positive, electrophilic substitution reaction. Yes no, याद आ रहा होगा धुंधला धुंधला। H two S O four तो क्या देगा दोस्तों, H पॉजिटिव देगा, ठीक है, H पॉजिटिव, और क्या बना, H S O four negative बना। और नाइट्रिक एसिड के साथ में आपको रिएक्शन करवानी है, नाइट्रिक एसिड बेस की तरह बिहेव करता है, यानी कि ये बेस की भूमिका में है, ठीक है, बेस का रोल अदा कर रहा है, तो ये अपना लोन पेयर इस पे लुटाएगा। मोरियन एटम अपना लोन पेयर लुटा तो बैठा, जैसे ही इसने लोन पेयर डोनेट किया इस पे आया पॉजिटिव चार्ज, मोरियन एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बर्दाश्त नहीं कर पाया, धुड़क धुड़क के इलेक्ट्रॉन छीन ले गया, क्या बन गया दोस्तों, एन ओ, और ये बनता है दोस्तों, ठीक है। ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है दोस्तों, एक तरफा मोहब्बत वाला, यानी कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या बन गया, सिक्स इलेक्ट्रॉन है इसके पास, सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रोफाइल और इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। बेंजीन का मेन कैरेक्टर कौन है, कौन सी रिएक्शन शो करती हैं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करती हैं दोस्तों। योगात्मक का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, ठीक है। बहुत ही रेयर कंडीशन में इलेक्ट्रोफिलिक, वो भी इलेक्ट्रोफिलिक योगात्मक तो नहीं कर सकती, वो कैसी करती हैं, फ्री रेडिकल योगात्मक रिएक्शन प्रदर्शित करती हैं, ठीक है। तो यहाँ इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बेंजीन का मेन कैरेक्टर हो गया। यहाँ पे आगे बात करें तो कौन सी दे रखी है, 62 नंबर सवाल, कौन सी रिएक्शन दे रखी है दोस्तों, देखो A L C L three दे रखा है, क्या बन जाएगा, C S three C double bond O positive charge. कौन सी रिएक्शन हो गई, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब इस रिएक्शन में क्या हुआ है दोस्तों, एसाइलेशन हुआ है। कौन सी रिएक्शन है, Friedel Craft acylation. Friedel Craft acylation किसका एग्जांपल है दोस्तों, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन का, एसिटोफिनोन का फॉर्मेशन हो गया।
नेक्स्ट अपन सवाल की बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, कार्बोलिक एसिड पूछा गया है दोस्तों। कार्बोलिक एसिड किसको बोलते हैं? फिनोल को बोला जाता है। फिनोल को क्या बोलते हैं दोस्तों? कार्बोलिक एसिड बोलते हैं। इसको कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये सी डब्ल्यू एच आते ही carboxylic acid, benzoic acid, benzene carboxylic acid, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये कार्बोलिक एसिड पूछा गया है। कार्बोलिक एसिड फिनोल का दूसरा नाम है दोस्तों, सिंपल नेम है फिनोल का, ठीक है। ये कार्बोक्सिलिक एसिड, ये अल्कोहल, तो कौन सा आंसर मिला? कार्बोलिक एसिड कौन है दोस्तों? ये NEET में सवाल आया हुआ आपके, कार्बोलिक एसिड पूछा गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो सिक्स फोर नंबर सवाल क्या पूछा गया है? On ozonolysis of a hydrocarbon, one mole of acetone on one mole of acetaldehyde is are formed, then the hydrocarbon will be. Ozonolysis करवा दो, एक मोल तो एसीटोन मिले और एक एसिटल्डिहाइड मिले, क्या मिल सकता है? नहीं मिल सकता। क्या मिल सकता है? नहीं मिल सकता। डबल बॉन्ड तोड़ दो, ऑक्सीजन ऑक्सीजन लगा दो, मिल सकता है? जी हाँ मिल गया, एसीटोन और एसिटल्डिहाइड मिलेगा, देख लो भले। इससे नहीं मिल सकता है, एसिटल्डिहाइड तो मिल जाएगा लेकिन एसीटोन कदापि नहीं मिलेगा। तो कौन सा आंसर मिला अपने को? Third answer. नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों? सिक्स फाइव नंबर सवाल, बिल्कुल प्यारा सा सवाल है। द चेन प्रोपेगेशन स्टेप पूछा गया है, free radical halogenation of alkane is, ठीक है। एल्केन, एल्केनों की अगर फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन रिएक्शन की बात करें तो chain propagation step, propagation step में क्या बनते हैं दोस्तों? रेडिकल आगे बढ़ते हैं, ठीक है। पहले में रेडिकल बनते हैं, इसका मतलब ये चेन इनिशियल स्टेप है, प्रारंभिक पद है, ठीक है। इसकी अगर अपन बात करें तो ये क्या है दोस्तों? चेन प्रोपेगेशन स्टेप है, लेकिन गलत है। क्या है? गलत है। सीएल नहीं आ सकता दोस्तों, यहां से रेडिकल ब्रेक होगा तो किसके साथ रेडिकल चिपकेगा? ये इसके साथ चिपकेगा। यहां से क्या बनेगा? सी एस थ्री रेडिकल और एच सी एल बनना चाहिए था, ये बनना चाहिए था, लेकिन ये तो ये बन गया, तो इसका मतलब ये तो हो ही नहीं सकता। यहां पे अगर अपन बात करें तो सी एल और एच सी एल ये बनना चाहिए था, ये राइट है। इसकी अगर अपन बात करें तो ये तो दोनों आपस में एक दूसरे के हो रहे हैं, कपलिंग कर रहे हैं, इसका मतलब ये तो टर्मिनल स्टेप है। अपने से प्रोपेगेशन स्टेप पूछा गया है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों? आंसर अपना थर्ड आ जाएगा, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या मिलेगा? सिक्स सिक्स नंबर सवाल। सिक्स सिक्स नंबर सवाल क्या कर रहा है दोस्तों? Which of the following sequence is correct, ठीक है, कौन सा क्रम सही है बता दो, कौन सा? एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर सही है क्या? ये एसिडिक नेचर सही है बिल्कुल, क्यों? क्योंकि एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके भला? स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके? स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेटेड बेस के, स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेटेड बेस के, ठीक है। और दूसरा है EN increase, EN directly proportional होती है कंजूसी के, ईएन इंक्रीज और एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी दोस्तों? इंक्रीज। इसका मतलब ये एसपी हाइब्रिडाइजेशन है तो ईएन ज्यादा है, इस sp2 है, ये sp3 है, इसकी ईएन सवा तीन है, इसकी पौने तीन है, इसकी ढाई है, इसका मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर सही है। सॉरी कौन सा दे रखा है, ठीक है, एसिडिक स्ट्रेंथ का पूछा गया था, कौन सा है? फर्स्ट।
फर्स्ट आपका क्या है दोस्तों, सही है। सेकंड अपने से क्या पूछा गया है, बॉन्ड लेंथ पूछी गई है। बॉन्ड लेंथ की अगर अपन बात करें तो दोस्तों बताओ बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा किसकी होती है, कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ पूछी गई है। कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ की बात करें तो इसमें क्या दे दिया, सिंगल बॉन्ड दे दिया, और सिंगल बॉन्ड की कितनी होती है, 1.54 एंगस्ट्रॉन्ग होती है दोस्तों, ठीक है। डबल बॉन्ड की कितनी होती है, 1.34 एंगस्ट्रॉन्ग होती है दोस्तों। ट्रिपल बॉन्ड की 1.20 एंगस्ट्रॉन्ग होती है दोस्तों। इसका मतलब इसकी छोटी इसकी बड़ी, इसका मतलब उल्टा होना चाहिए था, ये इनकरेक्ट हो गया। बेसिक स्ट्रेंथ, अभी अपने बात की ईएन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कंजूसी के, जिसकी ईएन ज्यादा होगी वो उतना ही कंजूस मक्खी चूस होगा। इसका मतलब किसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी दोस्तों, ठीक है, जिसकी ईएन कम होगी वो जल्दी डोनेट करेगा, इसका मतलब इसकी ईएन ज्यादा होगी, तो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर गलत है। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर की ओर इशारा हुआ। नेक्स्ट सवाल बात करें तो कौन सा दे रखा है, सिक्स सेवन नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों। सिक्स सेवन नंबर सवाल क्या दे रखा है, which of the following alkane can be prepared from only one type of alkyl halide by Wurtz reaction. Wurtz reaction से केवल सममित एल्केन का फॉर्मेशन कर सकते हो आप, असममित का नहीं कर सकते। तो सममित एल्केन देख लो, क्या ये सममित है, नहीं हो सकती। क्या ये सममित है, यस सममित है। इससे एल्काइल हैलाइड जो अपने बनेगा वो ये वाला एल्काइल हैलाइड बनेगा। यहाँ एक्स लगा दो, इसमें सोडियम और ड्राई ईथर डाल दो, ये यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, इस पे रेडिकल, इस पे रेडिकल, ये रेडिकल रेडिकल एक दूसरे के साथ कपलिंग करके किसका फॉर्मेशन कर देंगे, इसका। बाकी कोई सममित है क्या? सममित का मतलब है कि एक ही प्रकार का एल्काइल हैलाइड हो, केवल एक ही प्रकार का। इससे बनाओगे तो दो प्रकार के एल्काइल हैलाइड बनेंगे, इससे बनाने का प्रयास करोगे तो भी दो प्रकार के एल्काइल हैलाइड बन जाएंगे, इसका प्रयास करोगे तो भी दो प्रकार के एल्काइल हैलाइड। अब ऐसा नहीं है भी ढाई ढाई कार्बन दे दो, ऐसा कौन सा हो गया यार, ठीक है, ढाई कार्बन नहीं मिलेगा, पूरा ही मिलेगा, या तो तीन दो, है ना। तो इसका मतलब ये वाला आंसर अपने को मिल जाएगा। सिक्सटी एट नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, क्या चाहता है वो अपने से। बेंजीन दे रखी है अपने को और क्या दे रखा है, एसिटिक एनहाइड्राइड AlCl3 के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों, तो क्या मिल जाएगा यहां से अपने को मिलेगा CH3CO acylenium ion. Acylenium ion stable होता है दोस्तों ड्यू टू बैक बॉन्डिंग, बीबी मिलने के कारण स्टेबल होता है ये, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल, तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या बन जाएगा दोस्तों, एसिटोफिनोन का फॉर्मेशन हो गया, एसिटोफिनोन, सेकंड आंसर। 69 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों अपने से क्या चाहता है वो, ये कह रहा है कि Cl2 और 500 डिग्री सेल्सियस के ऊपर रिएक्शन करवा दो दोस्तों, तो ये कौन सी रिएक्शन है, Electrophilic free radical substitution reaction है, ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। एल्कीन जनरली कौन सी रिएक्शन शो करती है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करती हैं, बट यहां पे Cl2 और हीट करने का साइन दे दिया तो अल्फा पे, अल्फा पे H remove हो जाएगा, अल्फा से H remove हो जाएगा, फ्री रेडिकल बनेगा और Cl आ जाएगा। कौन सी रिएक्शन हो गई, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो गई, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एग्जांपल है ये दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट आगे बात करें तो सेवन जीरो नंबर सवाल क्या चाहता है दोस्तों अपने से, ये दे रखा है HOCl के साथ में, यानी कि हाइपोक्लोरस एसिड के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों। तो पहले कौन एडिशन करेगा बताओ, HO नेगेटिव और Cl पॉजिटिव, ये होता है दोस्तों ये तो, ठीक है, यानी कि Cl पॉजिटिव पहले जुड़ता है, यानी कि आपको ये भी दिया हो सकता है क्लोरीन वाटर, ब्रोमीन वाटर, ठीक है, ये आपस में रिएक्शन करवा दोगे तो क्या मिल जाएगा, यानी कि HCl प्लस HOCl मिलता है। HOCl, ये एसिडिक मीडियम दे रखा है तो H पॉजिटिव इसके साथ में रिएक्शन करेगा, ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लुटाएगा, क्या बन जाएगा दोस्तों, मोरियन एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे Cl, मोरियन एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं रखेगा तो H2O रिमूव कर देगा, क्या मिला Cl पॉजिटिव। तो इलेक्ट्रोफाइल अपने पास क्या है, Cl पॉजिटिव है दोस्तों, तो Cl पॉजिटिव पहले जुड़ेगा, तो Cl पॉजिटिव पहले जुड़ेगा और क्या बना देगा, साइक्लिक नॉन क्लासिकल कार्बोकेटाइन बन जाएगा, CH3 CH CH2 और यहाँ पे क्या आ जाएगा Cl। अब इसके ऊपर OH नेगेटिव अटैक करेगा तो पहले कौन जुड़ेगा दोस्तों, Cl पॉजिटिव जुड़ेगा, तो किसमें है Cl नेगेटिव, ना जी, कौन जुड़ेगा Cl पॉजिटिव। कौन सा आंसर मिलेगा अपने को, फोर्थ आंसर। नेक्स्ट सवाल कौन सा दे रखा है, 71 नंबर सवाल, बिल्कुल प्यारा सा सवाल है दोस्तों। कंसंट्रेट H2SO4 डालना है आपको, डिहाइड्रेशन करवाना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो H पॉजिटिव ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पे लुटाएगा, जैसे ही इसने अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसको दिया तो क्या बन जाएगा, मोरियन एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, मोरियन एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं रख सकता, क्या मिल जाएगा दोस्तों, इंटरमीडिएट कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन हो गया। रिंग है, फाइव मेंबर रिंग है, रिंग से अटैच कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो रिंग में क्या हो जाएगा, एक्सपेंशन हो जाएगा, फाइव वाली सिक्स में कन्वर्ट हो जाएगी, वन टू बॉन्ड शिफ्टिंग करवा दो दोस्तों, तो वन टू बॉन्ड शिफ्टिंग जैसे ही आपने करवाया, यहाँ पे पॉजिटिव था, यहाँ पे पॉजिटिव था और यहाँ पे क्या आ गया नेगेटिव, पुराने वाले पॉजिटिव और नए वाले नेगेटिव को आपस में सेटिंग करवा दो, यानी कि आपस में एक दूसरे को मिला दो, फाइव वाला किस में कन्वर्ट हो जाएगा, सिक्स में, ठीक है। अब क्या करवाना है दोस्तों, इसके पास ये रे अल्फा, कोई सा भी अल्फा निकाल दो, वो एल्कीन बनाओगे जो स्टेबल है, सारी एक जैसी है, इसका मतलब क्या बन जाएगी, साइक्लोहेक्सीन का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो कौन सा आंसर मिल गया अपने को, सेकेंड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, 72 नंबर सवाल क्या दे रखा है, सोडा लाइम दे रखा है, सोडा लाई रे, तो सोडा लाओगे तो क्या बन जाओगे दोस्तों, इथेन बन जाओगे, ठीक है। तो इथेन, इथेन की रिएक्शन आप अब आपको क्या करवाना है, क्लोरिनेशन करवाना है, और क्या मिल जाएगा, C S three, C H two और सी एल। इथाइल क्लोराइड का फॉर्मेशन हो ही जाएगा, इथाइल क्लोराइड आपको मिल ही जाएगा, तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया, सेवेंटी थ्री नंबर सवाल, 73 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो in which of the following addition of HBr does not take place against Markovnikov rule, यानी कि मार्कोनिकोफ रूल के उल्टा नहीं जुड़ता, यानी कि इसकी बात करें तो anti Markovnikov addition of HBr is not observed, यानी कि ना तो वो एंटी मार्कोनिकोफ रूल के अकॉर्डिंग जुड़ता या ना ही वो मार्कोनिकोफ के अपोजिट में जुड़ता। यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा मार्कोनिकोफ के रूप के अपोजिट में, अपोजिट का मतलब विरुद्ध काम नहीं करता, विरुद्ध कौन होगा, मार्कोनिकोफ का उल्टा कौन हुआ, एंटी मार्कोनिकोफ। तो एंटी मार्कोनिकोफ रूल काम कौन नहीं करता, चाहे मार्कोनिकोफ हो चाहे एंटी मार्कोनिकोफ हो, कौन काम नहीं करती, सिमेट्रिकल एल्कीन काम नहीं करती दोस्तों। प्रोपीन काम करेगी, यस करेगी, क्यों, क्योंकि वो मार्कोनिकोफ और एंटी मार्कोनिकोफ के रूल के अकॉर्डिंग काम कर सकती है। वन ब्यूटीन करेगी, जी हाँ करेगी। टू ब्यूटीन करेगी दोस्तों, नहीं कर सकती, इधर जोड़ो इधर जोड़ो एक ही बात है, ठीक है। पेंटीन करेगी, जी हाँ करेगी, पेंटीन तो उछल कूद करती हुई करेगी, इधर जोड़ दोगे तो कुछ और, इधर जोड़ दोगे तो कुछ और, अलग हो गई ना। तो इसका मतलब क्या हो गया, मार्कोनिकोफ और anti Markovnikov symmetrical alkene follow नहीं करती, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, टू ब्यूटीन आंसर आ जाएगा। 74 नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, ये कह रहा है कि some meta directing substituent in aromatic substitution substitution are given, which one is most deactivating, यानी कि आपको नीचे क्या दे रखे हैं, मेटा डायरेक्टिंग वाले ग्रुप दे रखे हैं जो डीएक्टिवेटिंग है, और डीएक्टिवेटिंग में से एक ऐसा कमीना है जो ज्यादा डीएक्टिवेटिंग है, तो मोस्ट डीएक्टिवेटिंग कौन सा होगा दोस्तों, एल्डिहाइड, COOH, NO2 और CN। किस कौन है दोस्तों, NO2। क्यों, क्योंकि इनमें से ऑर्डर की अगर अपन बात करेंगे तो सबसे ज्यादा NO2 का, उसके बाद में CN का, उसके बाद में एल्डिहाइड का, और उसके बाद में किसका नंबर आता है, COOH का नंबर आता है। तो NO2 सबसे कमीना है डीएक्टिवेटिंग में। आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, 55 नंबर सवाल, बेहतरीन सवाल, बिल्कुल आसान सवाल। Methane can be prepared by, किससे बना सकते हो मीथेन? मीथेन आपको पता है दोस्तों सोडा लाइम से बनाया जा सकता है, यानी कि अगर आप डीकार्बोक्सिलेशन करवा दो सोडा लाइम, यानी कि सोडियम एसीटेट का सोडा लाइम के साथ करवा दो, यानी कि एसिटिक एसिड का करवा दो सोडा लाइम के साथ में NaOH plus CaO, तो क्या मिल जाएगी आपको, CH4 का फॉर्मेशन हो ही जाएगा। कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस से नहीं बना सकते, इससे इथेन बनाओगे, ठीक है, कम सबसे छोटी इथेन बनाई जा सकती है। वुड्स रिएक्शन से सबसे छोटी इथेन बनाई जा सकती है, इससे भी CH4 को प्रिपेयर नहीं कर सकते, और reduction of alkene with H2 इससे भी नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अगर एल्कीन लोगे तो सबसे छोटी एल्कीन ये लोगे और इसका रिडक्शन करवाओगे तो इथेन ही बना पाओगे, ठीक है, मीथेन का फॉर्मेशन नहीं कर पाओगे। तो इसका मतलब फर्स्ट आंसर अपना आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो कौन सा था दोस्तों, ये था आपका पेपर सॉल्यूशन। मस्त रहें, स्वस्थ रहें, अपनी रैंक सुधारें, अच्छे मेडिकल कॉलेज में जाएं। All the best, good luck, जय CLC, जय हिंद, जय भारत।